नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आप सबका दोस्त और होस्ट जय सिंह। तो चलिए आज स्टार्ट करेंगे chapter number three chemical kinetic. मैं बता दूँ इस चैप्टर के बारे में, खूबसूरती के बारे में कि 2024 में जो नीट का एग्ज़ाम होगा, तीन क्वेश्चन आएँगे और लिख लीजिएगा, प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, गलत नहीं हो सकती भविष्यवाणी, महादेव की कृपा है। इसलिए पहला क्वेश्चन जो आएगा वो रेट से आएगा, दूसरा जो आएगा इंटीग्रेटेड रेट लॉस आएगा, और तीसरा अर्हेनियस इक्वेशन कोलिजन थ्योरी से। तीन क्वेश्चन आएँगे। 2018 से लेकर 2023 तक का अगर आप इतिहास देखोगे तो दो क्वेश्चन हर साल आए हुए हैं। बेटा आप, आप तीन सवाल क्यों आएगा सर, ऐसा क्या हो गया, दो से तीन क्यों शिफ्ट हो रहा? क्योंकि एक चैप्टर्स रिड्यूस हुए हैं, तो ज़ाहिर सी बात है कि क्वेश्चंस के नंबर बढ़ेंगे, तो यहाँ से तीन क्वेश्चंस आने की संभावना है। अब बेटा पेपर बनाने वाला मान लो कैसी किसी और हालत में बना रहा हो, मतलब स्वस्थ हालत में ना हो, तो हो सकता है कि एक भी सवाल ना दे। तो बेटा एक भी सवाल ना दे तो उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता हूं कि पेपर बनाने वाले के पास चैप्टर्स होते हैं, उनके पास छूट नहीं होता है कि मेरा मन कर रहा है कि मैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से अच्छा दूंगा, केमिकल काइनेटिक्स से नहीं दूंगा, ऐसा नहीं होता। उनके पास भी लिमिटेशन होती है यार, उनको भी जवाब देना होता आगे चल के। तो पेपर्स में क्वेश्चंस जो चैप्टर्स हैं सबसे आएंगे और इससे कम से कम तीन सवाल आएंगे। तुमने कहा सर चलो सर तीन सवाल बता दिए, क्या तीनों सही होंगे? मैं आपको गारंटी देता हूं, बस चिल्लपो कोई नहीं करेगा। लेक्चर अच्छे से अटेंड कीजिएगा, हर एक लेक्चर में मैं सारे पीवाईक्यू भी करवाता चलूंगा, साथ ही साथ आपको कॉन्सेप्ट एंड ट्रिक्स समझाऊंगा। जिसकी थ्योरी की जरूरत होगी उसे मैं एक्सप्लेन करूंगा और जिसकी जरूरत नहीं होगी, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा मैथमेटिकल टर्म है और जो नीट के बच्चे हैं ना उनके लिए बहुत टेंशन होती है जब मैथमेटिक्स आता है। तो जहां भी मैथमेटिक्स आएगा, जैसे लॉग टर्म आएगा, लॉग में पहले पढ़ाऊंगा, वैल्यू याद करवाऊंगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों आपको टेंशन नहीं लेना है, बस सिर्फ पढ़ते जाना है। और ये चैप्टर मेरा बहुत ही फेवरेट चैप्टर है, इसी से मैंने अपनी टीचिंग जर्नी स्टार्ट की थी कोटा में। तो उम्मीद करता हूं कि ये चैप्टर मैं ढाई तीन सौ बार पढ़ा चुका हूं। तो जाहिर सी बात है कि चैप्टर जब आप कई बार पढ़ लेते हो, पढ़ा देते हो, तो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस आ जाता है उसमें। तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मैं एक छोटी सी बात बता दूं। पिछला वाला लेक्चर आपने सॉल्यूशन का देखा होगा, तो बहुत सारे बच्चे चिल्लपो कर रहे थे कमेंट में, सर अल्फा समझ में नहीं आया। बाबू अल्फा कैसे समझ में आएगा, इसलिए मैंने अल्फा पे बहुत जोर नहीं दिया, सिंपल सा मोल लगा के समझाया है। अल्फा आप डिग्री ऑफ डिसोसिएशन आप पढ़ोगे केमिकल इक्विलिब्रियम में पूरे दो लेक्चर में। तो बेटा थोड़ा सा सब्र कीजिए, हर एक चीज का टाइम आएगा। और आप यार इलेवेंथ में थोड़ी ना हो, जिंदगी में पहली बार सुन रहे हो यार, इलेवन ट्वेल्थ आपने पास किया है तो कहीं ना कहीं केमिस्ट्री का नाम सुना है। देखो यार दूसरी चीज ये है ना कि यार तुम बहुत सीरियस होते ना तो यार तुम मार्च अप्रैल से कोचिंग कर रहे होते, तो किसी वजह से अगर कोचिंग नहीं हो पाई, बैकलॉग हो गया है यार, तो थोड़ी सी चीज एडजस्ट करो ना यार प्लीज।
अरे यार तभी तो हम अच्छा दे पाएँगे ना। अब छोटी सी चीज नहीं समझ में आई, रोना शुरू कर दिया। अरे यार मेरी गलती नहीं है उसमें, क्यों नहीं आप मानते हो यार? आप ना एक्सक्यूज ढूंढते हो। जैसे आपका सिलेक्शन नहीं हुआ ना तो तुमने पूरा का पूरा श्रेय घर वालों से बोला होगा कि टीचर अच्छा नहीं था, टीचर मिले होंगे तो बोला होगा कि घर वाले बहुत प्रेशर कर रहे थे इसलिए पेपर अच्छा नहीं हुआ। यार देखो, जब हम कुछ लाइफ में अचीव करना चाहते हैं, नहीं कर पाते ना, तो हम बहाना ढूंढते हैं। क्योंकि एक लाइफ में एक्सेप्ट करना कि हमने जो किया वो गलत था, जो हमने किया वो नहीं करना चाहिए था, ये बहुत बड़ी बात होती है। और बहुत कम लोग होते हैं जो चीजों को एक्सेप्ट कर पाते हैं कि हमने जो किया वो गलत है, और ऐसे ही लोग बहुत आगे जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप पॉजिटिव माइंड से पेपर पेन लेके बैठ जाएंगे और लिखना शुरू करेंगे। और एनसीईआरटी अगर आपके पास होगी तो मेरे लेक्चर के बाद एक बार रफली रीड पांच मिनट में कर लीजिएगा, नहीं होगा तो गूगल से डाउनलोड करके आप पांच मिनट बस देख लेना, सारी लाइंस तुमको नोट्स में मिलेंगे। ठीक है ना दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का गोल होगा इंट्रोडक्शन देंगे हम लोग, इंट्रोडक्शन बहुत अच्छे से दिया जाएगा। रेट ऑफ रिएक्शन पढ़ेंगे, बिल्कुल चैप्टर भी वही है, types of rate of reaction कहेंगे। ठीक है सर, अच्छी बात है, आगे बढ़ो। अब ये एनएमसी के द्वारा जो सिलेबस दिया गया है वो लेके आया हूं मैं। एनएमसी ने जो सिलेबस दिया था दोस्तों, क्यों लेके आया हूं? कई बार लोग लिख के दिखाते हैं कि इस चैप्टर में ये ये टॉपिक्स पढ़ने हैं, मैंने कहा उस पर भरोसा ना हो मेरे बच्चों को, तो मैं पूरा का सिलेबस ही लेके चला आया हूं। क्या क्या पढ़ना दोस्तों जरा ध्यान से देख लो। पढ़ना है जो rate of a chemical reaction आज पढ़ेंगे, factor affecting the rate of reaction last में पढ़ेंगे, concentration, temperature, pressure and catalyst, ठीक है, एलिमेंट्री एंड कॉम्प्लेक्स रिएक्शन, ठीक है, ये कल पढ़ेंगे, order and molecularity of reaction कल पढ़ेंगे, rate law, rate constant and its unit कल पढ़ेंगे, differential and integral forms of zero first order reaction, second order नहीं है, ध्यान से देख लो, कोई भी चिल्लपो नहीं करेगा फलाने सर ने सेकंड पढ़ा, मैं सेकंड नहीं पढ़ाऊंगी, मेरे पास समय नहीं है। पढ़ाऊंगा वही जो नीट में आएगा या नीट में पूछ सकता है, न ज्यादा न कम, बात समझिएगा। Their characteristic and half life पढ़ेंगे, the effect of temperature on the rate of reaction, Arrhenius theory, उसी से सब रिलेटेड है, एक्टिवेशन एनर्जी बिल्कुल पढ़ेंगे, कैलकुलेशन पढ़ेंगे इसका, कॉलिजन थ्योरी पढ़ेंगे, और लिखा है साफ साफ कोई डेरिवेशन नहीं, सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट बताना है क्या होता है, यानी कि इस चैप्टर का पूरा मैंने लिख दिया है, मिला लीजिएगा पिछले चैप्टर के तरीके से, हर चैप्टर में मैं लिख के दूंगा ताकि मेरे प्यारे बच्चों को कोई गुमराह ना कर पाए। यार आपके पास खुद सिलेबस है ना बाबू, तो देखो ना यार, क्यों किसी के चक्कर में पड़ रहे हो, फलाने सर ने बोल दिया तो आप बस, ठीक है ना। चलो चलो शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है, चैप्टर का नाम है केमिकल काइनेटिक। चैप्टर का नाम है केमिकल काइनेटिक। ठीक है बेटा, पहले इस वर्ड का मतलब समझें। केमिकल काइनेटिक का मतलब क्या है, पहले ये बात समझें आप। केमिकल काइनेटिक का मतलब है केमिकल रिएक्शंस की बात होगी, केमिकल रिएक्शंस की बात होगी। काइनेटिक का मतलब होता है मूवमेंट। क्या होगा? मूवमेंट होगा। मूवमेंट यानी कि स्पीड की बात होगी। क्या होगी? स्पीड की बात होगी। तुमने कहा ठीक है, इस चैप्टर में हम क्या डील करेंगे? The branch of physical chemistry which deals with rate of reaction and its application या अफेक्टिंग फैक्टर्स। अगर आपसे कोई पूछे डेफिनेशन क्या है इस चैप्टर की, the branch of, the branch of physical chemistry, physical chemistry to the point basic से पढ़ाऊंगा, which deals with, which deals with rate of reaction and its affecting factors. यानी कि इस चैप्टर में जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे रेट ऑफ रिएक्शन की। क्या बात करेंगे? रेट ऑफ रिएक्शन की बात करेंगे और उनके जो अफेक्टिंग फैक्टर्स होंगे उसकी बात करेंगे। एकदम पेन पेपर लेके बैठ जाओ, गारंटी देता हूं इस चैप्टर में अगर एक भी सवाल तुम्हारे रुक गए, चाहे पीवाईक्यू के, चाहे एनसीईआरटी के, चाहे डीपीपी के, चाहे नोट्स के, चाहे आपके टेस्ट में जो आएगा और चाहे नीट में आएगा, उसकी भी गारंटी दे रहा हूं बेटा। ये मार्कर मैं आपके सामने रख दूंगा, लेकिन बेटा ऐसे ही नहीं बोल रहा हूं, लेकिन आपको पूरा लेक्चर बहुत अच्छे से अटेंड करना है और जो छोटी चीज समझ में ना आए उसको हेल्प लेना है। कैसे हेल्प लेना है? डाउट सेक्शन में पूछ के, आस्क डाउट में, ठीक है ना। कमेंट बॉक्स में आप डाउट पूछोगे तो वहां कोई रिप्लाई नहीं दे पाएगा, क्योंकि ऑप्शन नहीं होता ना, ढेर सारे मैसेजेस आते रहते। चलिए अच्छी बात है। बात की मैंने केमिकल रिएक्शंस की। केमिकल रिएक्शन का मूवमेंट पढ़ेंगे हम लोग, स्पीड पढ़ेंगे। तो अगली स्लाइड पे चलते हैं। केमिकल रिएक्शन के बारे में क्या चीजें हमें पढ़नी होती हैं। केमिकल रिएक्शन, आरएक्शन का मतलब हो गया रिएक्शन, इसे शॉर्टकट में लिख रहा हूं, बाकी आप ऐसे भी लिख सकते हो रिएक्शन। ठीक है सर, अच्छी बात है। अगर मैं इसकी बात करूं बेटा ध्यान से समझना, अगर मैं इसकी बात करूं तो ये क्या चीज है? केमिकल रिएक्शन में तीन चीजें जानना बहुत जरूरी है दोस्तों। कौन-कौन सी चीजें मैं लिख रहा हूं? पहला स्पॉन्टेनिटी, स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन, जिसे फिजिबिलिटी ऑफ रिएक्शन कहते हैं, परेशान मत हो। दूसरा एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन, ठीक है। तीसरा स्पीड ऑफ रिएक्शन।
ठीक है, दो दो मिनट में इनमें समय लेता हूँ और एग्जांपल के साथ समझा दे रहा हूँ, ध्यान से समझो। जैसे मान लो आप किसी लैब में जाते हो, किसी रिएक्शन को कराना है आपको, तो आप करते हो एक्स को वाई के साथ मिलाते हो, फिर हिलाते हो, फिर आप वेट करते हो प्रोडक्ट का। तो बेटा पहली चीज ऐसी होगी कि हो सकता है प्रोडक्ट बने ही ना, हो सकता है प्रोडक्ट बने ही ना। दूसरी चीज, मान लो तुम्हें 100 ग्राम बनाना है, 50 ग्राम बन जाए। तीसरी चीज, मान लो तुम्हें अभी बनाना है, कल बन रहा है। तीन बातें समझ में आई, यानी कि रिएक्शन होगी कि नहीं होगी पहली बात, होगी तो कितना बनेगा, तीसरी बात किस स्पीड से बनेगी, आज ही बनेगा कि दो चार साल बाद बनेगा। यानी कि किसी भी केमिकल रिएक्शन में तीन चीजें समझनी है। अब कुछ लोग चिल्लपों शुरू कर देंगे, हमको तो तीन चीज नहीं पता है। बेटा समझो, स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन आप पढ़ोगे थर्मोडायनेमिक्स में, हम ही पढ़ाएँगे, बस सब्र कीजिए, इसकी हम बात भी नहीं करेंगे, इसको हम पढ़ेंगे थर्मोडायनेमिक्स में। ठीक है, तुमने कहा अच्छी बात है सर। एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन पढ़ेंगे कि अगर ए और बी रिएक्ट कर रहे हैं तो प्रोडक्ट कितना बनेगा, दो दो मोल कर रहे हैं तो कितना बनेगा। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है? बिल्कुल, ये केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ेंगे तो चैप्टर का नाम हो जाएगा केमिकल इक्विलिब्रियम। एनसीईआरटी जब खोलोगे तो पहले पेज में तीन लाइनें लिखी हुई हैं इनके बारे में, तो मैं भी वही समझा रहा हूं। किसी भी केमिकल रिएक्शन के बारे में तीन चीजें पता होना आपको जरूरी है। स्पीड ऑफ रिएक्शन पढ़ेंगे हम लोग केमिकल काइनेटिक में, केमिकल काइनेटिक में, केमिकल काइनेटिक में। ठीक है सर, समझ में आ गया। कुछ इसमें बता दो सर एक दो बातें, चलो याद दिला देता हूं। जिन्होंने इलेवेंथ में अच्छे से पढ़ा होगा उनको पता होगा, नहीं पढ़ा तो हम पढ़ाएँगे यार, परेशान मत हो, जब समय आएगा तब। ये तीन बातें आप चाहो तो याद कर लो। पहला, delta G less than zero होगा, delta G greater than zero होगा। तीसरी बात, डेल्टा जी बराबर जीरो होगा। इसको बोलते हैं गिब्स फ्री एनर्जी। अब कुछ लोग इस पे भी परेशान हो लेंगे, सर ये तो हमें नहीं समझ में आया। अरे भैया समझ में नहीं आना है यार, इसे पता होना है यार। यार मेरा नाम जयसिंह है तो इसमें समझने वाली क्या बात है यार, तुमने देखा मेरा नाम याद कर लिया। वैसे ही delta G less than zero होगा तो रिएक्शन कैसी होगी, स्पॉन्टेनियस होगी। कैसी होगी? स्पॉन्टेनियस होगी। Delta G greater than zero होगा तो रिएक्शन कैसी होगी? नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। क्या होगी? नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। अगर डेल्टा जी बराबर जीरो होगा तो रिएक्शन इक्विलिब्रियम में होगा। कैसा होगा? इक्विलिब्रियम में होगा। तुमने कहा चलो सर अच्छी बात है, बता दी, अच्छा किया आपने बता दिया, नहीं तो हम परेशानी हो जाते। ठीक है सर, अच्छी बात।
केमिकल इक्विलिब्रियम में क्या होता है, ध्यान से समझें, जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में जाता है तो ऐसा इक्विलिब्रियम का साइन लगता है। यहाँ पे हम केसी लिखते हैं, केपी लिखते हैं, बस मैं याद दिला रहा हूं, सोचो क्या हमने पढ़ा था, पढ़ना नहीं है, पढ़ना वो है, पढ़ना वो है मेरे भाई, बस इसे तुम्हें समझना है कि हाँ ठीक है, होता होगा, अपने को क्या है यार। तो बेटा केसी लिखते थे प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन अपॉन रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। याद करो, याद आया कि नहीं आया भाई? याद करो, याद आया कि नहीं? हाँ सर याद आ गया, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन। स्पीड, किसी भी केमिकल रिएक्शन की स्पीड लिखेंगे तो पढ़ेंगे, अभी हम पढ़ेंगे, लिख दे रहा हूं, कुछ देर बाद पढ़ेंगे, क्या करेंगे, पढ़ेंगे। ठीक है सर, ठीक है सर। स्पॉन्टेनिटी ऑफ रिएक्शन हम थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ेंगे। तीन चीजें आपको पहले से मैं बता देना, समझ में आना चाहिए। Delta G less than zero है तो स्पॉन्टेनियस है, याद करो सब लोगों ने याद किया था, कहां सॉल्यूशन में, आइडियल नॉन आइडियल में। डेल्टा जी ग्रेटर देन है तो नॉन स्पॉन्टेनियस, डेल्टा जी बराबर जीरो है तो इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम में क्या होगी, हम अमाउंट निकालते हैं, एक्सटेंट पता करते हैं रिएक्शन किस तरफ जा रही है, रिएक्शन किधर जाएगी, किधर रिएक्शन किधर से आ रही है, कितना बनेगा कितना नहीं बनेगा, वो केमिकल इक्विलिब्रियम पता करते हैं। स्पीड आज ही बनेगा, कल बनेगा, परसों बनेगा, तो ये हम पता करते हैं केमिकल काइनेटिक्स। क्या मेरी बात समझ में आ गई? समझ में सबको आ रहा है sir. Chemical reaction, chemical reaction based on speed, based on speed, ध्यान से समझना। अगर आपसे कोई पूछे कि केमिकल रिएक्शन स्पीड के बेसिस पे कितनी होती है, बहुत छोटी सी बात सिर्फ एनसीईआरटी में बोल रखा है, इस पे ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना, फिर भी मैं जितना जरूरत हो सकती है सब बता दे रहा हूं, परेशान मत हो, ध्यान से समझ रहा हूं। पहली होगी very fast reaction, very fast reaction कैसे पहचानोगे, परेशान मत हो, पहचानना नहीं है तुम्हें, बस कुछ बातें याद रखना। दूसरी है मॉडरेट, या जिसे हम लोग स्लो रिएक्शन भी कहते हैं, ठीक है सर, मॉडरेट या स्लो रिएक्शन। तीसरी रिएक्शन है बाबू वेरी स्लो रिएक्शन, क्या हो जाएगी, वेरी स्लो रिएक्शन, जो बहुत धीमी होगी। बेटा ध्यान से समझो, वेरी फास्ट का क्राइटेरिया क्या है, ten to the power minus ten to ten क्या फिफ्टीन ले लो, ten to the power minus sixteen seconds तुमने कहा मतलब? हमने कहा ये वो रिएक्शन है जो ऐसे डालने पे कितना समय लग रहा है? Ten to minus fifteen second लग रहा। इतना कम समय में रिएक्शन फट से हो जा रही है। वैसे criteria ten to minus five से ज़्यादा है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कि मिनिमम कितना समय ले सकता मैक्स मिनिमम कितना समय ले सकता है? इतना। यानी कि कोई रिएक्शन डालो, उसमें सेकंड भी नहीं लग रहा है। Ten to the power minus fifteen second इतनी फास्ट रिएक्शन। तुमने कहा, सर, बहुत ही फास्ट रिएक्शन है, बिल्कुल फास्ट है बेटा। ये तुम्हारी तरह फास्ट है बेटा, जैसे तुम फास्ट हो। तुमने कहा, सर कौन कौन सी रिएक्शन? जैसे एसिड बेस रिएक्शन। जितना बता रहा हूँ उतना ही जानना है, ज़्यादा नहीं जानना है। बेटा परेशान हो जाओगे, ध्यान से सुन लो, ध्यान से सुन लो। ये वाली स्लाइड आपको सिर्फ़ देखनी थी, समझनी थी कि क्या पढ़ेंगे, किसमें पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, याद नहीं रखना। इस वाली स्लाइड में बस तुम्हें पता होना चाहिए कि कैसे हम डिफाइन कर रहे हैं एसिड बेस रिएक्शन। जैसे HCl की रिएक्शन हमने NaOH से करा दी, ठीक है, तो क्या बन जाएगा? NaCl plus पानी। HCl यहाँ पे एसिड है, NaOH base है, तो इसे बोलते हैं एसिड बेस रिएक्शन। ये भी बहुत ही फास्ट रिएक्शन होती है। दूसरी प्रेसिपिटेशन की रिएक्शन, प्रेसिपिटेशन की रिएक्शन, ये प्रेसिपिटेशन की रिएक्शन क्या होती है? जिसमें प्रेसिपिटेट जम जाता है नीचे। अगर आप गाँव के हो या शहर के हो तो चूना देखा होगा, एक खाने वाला होता है, एक लगाने वाला होता है। तो चूना खाने वाला क्या होता है, पहले पानी लेते हैं, उसमें इतना बड़ा पत्थर रहता है, उसको डालते हैं, खट से से बुदबुदा बुद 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 करके वो CO2 gas निकलती है और नीचे जम जाती है, लेयर जम जाती है। तुमने कहा हाँ, जो नीचे जमती है ना उसी को बोलते हैं प्रेसिपिटेशन, पीपीटी बोलते हैं उसे। क्या बोलते हैं? प्रेसिपिटेशन या पीपीटी बोलते हैं। तो ये कब होगा? जैसे ध्यान से समझ लो, जैसे मैंने HNO3 की रिएक्शन करा दी, एक सॉरी सॉरी, जैसे मैंने AgNO3 की रिएक्शन करा दी NaCl के साथ, तो क्या बनाएगा? AgCl का प्रेसिपिटेट बनाएगा प्लस NaNO3 बनाएगा। याद करो मोल कॉन्सेप्ट में रिएक्शन हमने पढ़ा था। क्या मेरी बात समझ में आई क्या सभी लोगों को? एसिड बेस रिएक्शन और प्रेसिपिटेशन की रिएक्शन जो होती हैं ये बहुत ही फास्ट होती हैं। तो मैंने कहा चलो सर मान लिया फास्ट होती हैं, मॉडरेट रिएक्शन कौन सी है? मॉडरेट रिएक्शन सर कौन सी है? बेटा ध्यान से समझो, मॉडरेट रिएक्शन कौन सी है? जिसमें सेकंड, मिनट, घंटा लगे। तुमने कहा समझा नहीं। मान लो तुम किसी लैब में जा रहे हो और रिएक्शन करवाने की कोशिश कर रहे हो, तुमने ए और बी को डाल दिया, अब प्रोडक्ट का वेट कर रहे हो। मान लो पंद्रह सेकंड बाद रिएक्शन हुई, मान लो दस मिनट बाद रिएक्शन हुई, मान लो तीन घंटे बाद रिएक्शन हुई, तो ये रिएक्शन किस कैटेगरी में आएँगे? ये मॉडरेट रिएक्शन में आएँगे या स्लो रिएक्शन में।
तुमने कहा, सर, हमको कैसे पता चलेगा? तुम्हें पता नहीं करना है, बस तुम्हें मोटा मोटा रफली पता होना चाहिए कि कैसे हम स्लो और मॉडरेट को डिफाइन कर रहे हैं। तो तुमने कहा, इसमें कौन सी रिएक्शन होंगी? इसमें वो सारी रिएक्शन होंगी जो हम पढ़ेंगे। इसमें वो सारी रिएक्शन होंगी जो हम पढ़ेंगे मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं? जैसे PCl5 का डिसोसिएशन हो गया PCl3 plus Cl2 हो गया, ठीक है। जैसे मैंने लिखा N2 plus three H two gives two N S three हो गया, ठीक है बॉर्न हैबर प्रोसेस में। जैसे मान लो हाइड्रोलिसिस ऑफ़ एस्टर हो गया, हाइड्रोलिसिस ऑफ़ एस्टर हो गया, एस्टर में पानी डाल देते हैं, ये हम पढ़ेंगे। जैसे इन्वर्जन ऑफ़ केन शुगर, ये भी हम आगे चल के पढ़ेंगे। जितनी रिएक्शन लिख रहे हैं बेटा सारी पढ़ेंगे। इन्वर्जन ऑफ़ केन शुगर, तुमने कहा सर हमें याद रखना है, अभी कुछ नहीं याद रखना है, अभी बस मोटा मोटा देख लो, बस समझ में आ जाए, सेकंड में, मिनट में या घंटा में कंप्लीट होगा। Very slow reaction, very slow reaction का मतलब हो गया मंथ लग जाए और ईयर लग जाए, उसे हम कहेंगे वेरी स्लो रिएक्शन। इसकी फ़ेमस एग्जांपल है, फ़ेमस एग्जांपल क्या, ध्यान से समझ लो, rusting of iron, rusting of iron. जो लोग नहीं जान रहे हैं, लोहे में जंग लगना, हिंदी में लिख दे रहा हूँ, लोहे में जंग लगना। अब बेटा जहाँ बैठे हो, जहाँ पढ़ रहे हो, अगर मान लो आपके पास खिड़की है, आपके घर में खिड़की है, आपके पास खिड़की कहाँ से होगी? आपके घर में अगर खिड़की है और खिड़की का लोहा बाहर के एटमॉस्फेयर से कांटेक्ट में है, तो बाहर का जो मॉइस्चर होगा वो खिड़की पे जमा होता जाएगा। एक दिन, दो दिन, महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने, अब छह महीने देखो, आठ महीने देखो, फिर फाइनली तुम्हें मिलेगा कि उसका जो लोहा है उसके ऊपर फूला फूला सा कुछ चिपक गया है, और जब आप उसको ऐसे छुओगे तो आपको ब्राउन ब्राउन कलर का डस्ट दिखेगा। वही होता है रस्टिंग ऑफ़ आयरन। क्या मेरी बात समझ में आई? तुमने क्या समझ? इसमें कुछ भी याद नहीं करना है, बस मुझे मोटा मोटा समझना था। किसी को लिखना हो तो लिख लीजिए एक बार, किसी को समझना हो तो समझ लीजिए। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़। अब हम शुरू करते हैं रेट ऑफ़ रिएक्शन के बारे में, क्योंकि केमिकल काइनेटिक पढ़ना है तो रेट ऑफ़ रिएक्शन टॉपिक है हमारा, रेट ऑफ़ रिएक्शन, जिसे मैं बार बार आर ओ आर लिखूँगा, ये सिंपल समझ लीजिए। इसके दो नाम और हैं, क्या क्या? इसे हम लोग स्पीड ऑफ़ रिएक्शन भी बोलेंगे, ठीक है सर। या इसे हम लोग वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन भी बोलेंगे, कहीं कहीं यूज किया जाता है। ठीक है सर, समझ में आ गया सर। इतने सारे नाम सुनना जरा। जैसे आप घर से साइकिल या मोटरसाइकिल लेके निकलते हो और मान लो आप किसी से मिलने जा रहे हो, कोई एक्स है आपका, तो एक्स से कैसे मिलोगे? एक्स तो एक्स ही हो गया है। मान लो किसी दोस्त से मिलने जा रहे हो, वाई मान लो, ठीक है, वाई मान लो तुम्हारे घर से पांच किलोमीटर की दूरी पे रहता है। अब तुम मस्त साइकिल चलाते हुए बीच में रुकते, खाते पीते, नाचते गाते, मान लो तुम एक घंटे में पहुंच रहे हो। तो अगर आपसे पूछा जाए कि आपको कितना समय लगा, तुमने कहा एक घंटे में पहुंचा, कितने किलोमीटर? पांच किलोमीटर। तो फिजिक्स के हिसाब से आप रेट कैसे निकालते हो? फिजिक्स के हिसाब से आप स्पीड कैसे निकालते हो? तो आप बोलते हो कि sir total distance upon total time. थोड़ी सी मैं फिजिक्स की बात करूं, आप स्पीड कैसे निकालते हो फिजिक्स में? टोटल डिस्टेंस ट्रेवल्ड, परेशान मत हो, जिसको नहीं समझ में आता उसको भी समझ में आएगा, अपॉन टोटल टाइम, जितना ट्रेवल करने में लगा है। तो तुमने कहा सर मैं मस्त यहां से निकला था, मैं मस्त यहां से अपनी फटफटिया वाली साइकिल से निकला था और ये गद्दी हो गया, ये हमने हैंडल बना दिया, ठीक है। मस्त इस पे बैठ के निकला था अपनी मासूका से मिलने। मासूका मतलब ये उड़ती हुई बालों वाली, मस्त ये अपने घर में बैठी होगी, ठीक है सर, समझ में आ गया। इसके घर से मेरे घर का डिस्टेंस था सर पांच किलोमीटर। मुझे ट्रेवल करने में जो टाइम लगा वो लगा एक घंटा। कितना लगा? एक घंटा। अगर मेरे से कोई पूछे कि मेरी स्पीड क्या थी चलने की, तो बेटा पांच अपॉन एक क्या हो जाएगा? पांच किलोमीटर पर घंटा। ये क्या होगी? ये एवरेज स्पीड हुई। क्या हुई? एवरेज स्पीड हुई। तो क्योंकि हम बीच में क्या कर रहे थे, हम बीच में रुक के किसी को देख भी तो रहे थे, हम बीच में रुक रुक के मुड़ मुड़ के देख भी तो रहे थे, हम बीच में समोसे की दुकान पर रुके थे, आगे जाके वो वाली दुकान पर रुके थे, फिर मस्त घूमते टहलते फिर पहुंचे। तो ये आया है एवरेज स्पीड। सोचो जब तुम अपने घर से निकले तो मेन चौराहे तक तुम्हारी स्पीड खूब तेज रही होगी, फिर मेन रोड पे आते वक्त आपकी स्पीड धीरे हो गई होगी, फिर मेन रोड से जब आप निकले होगे किसी और की तरफ, फील करो बेटा, तो स्पीड हो सकता है कि दूसरी रही हो, यानी कि अलग-अलग स्पेस में अलग-अलग स्पीड रही है। सेम उसी प्रकार रिएक्शन में भी होगा, जिसको फील आएगा वो समझ जाएगा। यानी कि जब किसी रिएक्शन को आप कराते हो और आपसे कोई बोले पर्टिकुलर कि पांच मिनट, पांच मिनट बाद पाँच मिनट बाद ये हो रहा है, यानी कि आपके पास पहले पाँच मोल था, पाँच मोल से, पाँच मोल से एक मोल हो रहा है, कितने समय बाद? पाँच मिनट बाद। तो इसकी रेट बताओ, इसकी स्पीड बताओ। तो आप कहोगे चेंज कितना हुआ, पाँच में से एक गया तो चार, चार बटे पाँच। मान लो जो ये स्पीड आएगी ना, ये एवरेज आएगी। किसी ने कहा कि नहीं भैया, किसी ने कहा कि नहीं भैया पाँच से तीन के बीच बताओ तो अलग रेट आएगी, तीन से एक के बीच बताओ तो अलग रेट आएगी। अभी सब पे बात करेंगे, परेशान मत। तुमने कहा सर ये एवरेज स्पीड आ गई। सर फिजिक्स में गुरुजी एक और पढ़ाते हैं, इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंटेनियस स्पीड। इस इंस्टेंटेनियस स्पीड के बारे में थोड़ा सा समझ लो दोस्तों क्या है, बहुत आराम से समझो कि मान लो तुम साइकिल लेके निकले घन्न से, तुम्हारा दोस्त था निरहू, तुम्हारा दोस्त था निरहू, निरहू के घर के सामने से तुम निकले हो सात किलोमीटर पर घंटा की रफ्तार से। क्या निकले हो? सात किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से सन्न से निकले हो दिखाने के लिए कि देखो मेरे को साइकिल आती है, मेरे को मोटरसाइकिल आती है, जो भी आप चला रहे हो। तो निरहू के घर के सामने से जो आपने क्रॉस किया, उस समय जो स्पीड आई उसको बोलेंगे इंस्टेंटेनियस स्पीड। यानी कि पर्टिकुलर किसी पॉइंट पे जब आप स्पीड निकालोगे तो उसे हम बोलेंगे इंस्टेंटेनियस स्पीड। क्या बोलेंगे? इंस्टेंटेनियस स्पीड। जब किसी इंटरवल में निकालेंगे, जब किसी इंटरवल में निकालेंगे तो उसे हम बोलेंगे एवरेज स्पीड। क्या बोलेंगे? एवरेज स्पीड बोलेंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तें, दोस्तों मेरी बात आप समझ रहे होंगे। मैं समझता हूँ पहले भी रहे थे सर, चलिए ध्यान से समझते हैं। रेट ऑफ रिएक्शन डिफाइंड कैसे करेंगे? रेट ऑफ रिएक्शन डिफाइंड कैसे करेंगे? रेट ऑफ रिएक्शन तो लिखूँगा मैं, क्या लिखूँगा? पहले डिफिनीशन लिख दूँ मैं इसकी? सर लिख दो, डिफिनीशन ही लिख दो सर। इसकी डिफिनीशन क्या है? Change in, change in concentration of reactant और product, product per unit time, per unit time called rate of reaction, called rate of reaction.
ध्यान से समझना। अब मुद्दा समझ आया सर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट कैसे लिख रहे हो? बेटा लेफ़्ट हैंड साइड पे जो होगा वो रिएक्टेंट होगा, राइट हैंड साइड पे जो होगा वो प्रोडक्ट होगा। पहचानोगे कैसे? रिएक्शन होने से पहले आपके पास क्या होता है? रिएक्टेंट होता है। और रिएक्शन होने के बाद आपके पास क्या होगा? प्रोडक्ट होगा। बीच में क्या होगा? दोनों होंगे, क्योंकि कुछ खत्म हुआ तो कुछ बना होगा। ठीक है सर, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का लोचा हमें समझ में आ गया कि लेफ़्ट हैंड साइड जो है वो रिएक्टेंट है, राइट हैंड साइड जो है वो प्रोडक्ट है। क्या मेरी बात समझ में आ गई? बिल्कुल। बहुत ही बेहतरीन लेक्चर होगा आज का, बस आप ध्यान से देखते जाइए। तुमने कहा इसकी डेफिनेशन क्या है? तो change in concentration of reactant और प्रोडक्ट, यानी रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की किसी का भी पता चल जाए पर यूनिट टाइम पे, तो क्या हम बोलेंगे? रेट ऑफ़ रिएक्शन बोलेंगे। अगर मैं रेट ऑफ़ रिएक्शन का फॉर्मूला लिखना चाहूँ तो रेट ऑफ़ रिएक्शन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वो थोड़ा सा देख लें आप लोग। हो जाएगा change in change in concentration of reactant और प्रोडक्ट। ठीक है सर, अच्छी बात है। Change in concentration of reactant और product divided by time taken, time taken for the change, time taken for the change. तुमने कहा सर ये अच्छे से लिख सकते हो क्या? हमने कहा आओ अच्छे से लिख के समझाता हूँ। रेट ऑफ़ रिएक्शन क्या हो जाएगा? रेट ऑफ़ रिएक्शन हो जाएगा चेंज इन कंसंट्रेशन, बेटा ध्यान सुनना, change in concentration of reactant upon product. तो चेंज इन कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, ध्यान से समझना। इसे मैं लिखूँगा, आ, ऐसे लिख दूँ क्या, delta P upon delta T या फिर delta R upon delta T. बस तुम्हें एक बात याद रखनी होगी, डेल्टा आर के सामने हम क्या लगा रहे हैं, माइनस लगा रहे हैं। क्या लगा रहे हैं, माइनस लगा रहे हैं। तुमने कहा अच्छा, अगर माइनस ना लगाए तो उसका भी रीजन मैं समझाऊँगा। या अगर मैं इसको मोटा मोटा लिखना चाहूँ सर, अलग से ना लिखना चाहूँ तो रेट ऑफ़ रिएक्शन में कैसे लिख सकता हूँ? तो आप लिख सकते हो plus minus delta C upon delta T, या फिर आप इसे लिख सकते हो plus minus DC upon DT. ये हो जाएगा कंसंट्रेशन ऑफ कंसंट्रेशन। ठीक है।
तुमने कहा ये प्लस माइनस क्यों लगाया आपने, समझाइए जरा, मुझे समझ में नहीं आया। तो सुनो भाई, जब किसी, जब किसी कंटेनर में आप रिएक्टेंट डालोगे तो प्रोडक्ट नहीं होगा। रिएक्टेंट धीरे धीरे किसमें चेंज होगा? प्रोडक्ट में। तो रिएक्टेंट घटेगा, प्रोडक्ट बढ़ेगा। तो किसी भी केमिकल रिएक्शन में रिएक्टेंट हमेशा डिक्रीज होती है, प्रोडक्ट हमेशा इंक्रीज होती है। क्या मैं इतना लिख दूँ, आप बुरा तो नहीं मानेंगे? बिल्कुल नहीं मानेंगे सर, नोट डाल दीजिए। Reactant, amount of reactant in any reaction, any chemical reaction is decreases. क्या हो जाएगा? डिक्रीजेस। इसी से ग्राफ भी बनाएँगे। Amount of product in any reaction is increases. ठीक है, तुमने कहा ठीक है सर, रिएक्टेंट घट रहा, प्रोडक्ट बढ़ रहा, ये बात समझ में आई, लेकिन माइनस क्यों लगाया? बेटा जब आप चेंज निकाल रहे हो तो आप फाइनल माइनस इनिशियल ही तो लिखते हो ना। जब आप चेंज निकालोगे तो क्या निकालोगे? फाइनल माइनस इनिशियल ही तो लिखोगे ना। तुमने कहा सर समझा नहीं, हमने कहा सुनो समझाते हैं, ये अभी बाद में समझाएँगे, पहले इसको समझ लो। बेटा जब आप delta P upon delta T लिखोगे तो आप ऐसे लिखोगे क्या? पी फाइनल, थोड़ा सा मैं डब्बा में बना दूँ, पी फाइनल प्रोडक्ट का concentration final minus P initial, NCERT में लिखा हुआ, डिवाइडेड बाई क्या लिखोगे? T final minus T initial. बेटा जो फाइनल होगा ना वो बड़ा होगा क्योंकि इंक्रीज कर रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगी? पॉजिटिव आएगी। क्या आएगी? पॉजिटिव आएगी। तुमने कहा ठीक है सर समझ में आ गया। लेकिन अगर मैं बात करूँ रिएक्टेंट की, बेटा ध्यान से समझना, रिएक्टेंट घट रहा है तो delta R upon delta T कैसे लिखोगे? आप लिखोगे आर की कंसंट्रेशन फाइनल माइनस आर की concentration initial upon T final minus T initial. बेटा डिक्रीज हो रहा है रिएक्टेंट तो आर एफ छोटा होगा, छोटे में से बड़ा घटाओगे तो क्या आएगा? निगेटिव आएगा। क्या आएगा? निगेटिव आएगा। और रेट कभी निगेटिव नहीं हो सकता, रेट कभी निगेटिव नहीं हो सकता। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि निगेटिव को नलीफाइड करने के लिए, खत्म करने के लिए हम रिएक्टेंट के सामने माइनस का साइन लगाएँगे, रिएक्टेंट के सामने माइनस का साइन लगाएँगे। यह है उसका थ्योरी या प्रूफ, जो भी समझो, बाकी रिएक्शन से भी बता दूँगा, नहीं समझे।
तुमने कहा सर वो तो ठीक है सर, ये कहां से आ गया? हमने कहा परेशान ना हो, अभी इसके बारे में बात करेंगे। तुम घबरा रहे होगे मेरे को पता है, लेकिन अभी तुम मुद्दा इस पे है, तुम इस, इसको समझो, इसको समझो। तुमने कहा सर ये तो समझ में आ गया है, delta P upon delta T, delta R upon delta T. अभी मैंने एवरेज की बात की तो वो डी क्या था सर, हटा क्यों दिया? डी एवरेज है, डी क्या है? एवरेज है। अभी मैं उसको लिख रहा हूं, आप बिल्कुल परेशान ना हो। क्या इतनी बात समझ में आई? निगेटिव साइन क्यों लगा रहे हैं? निगेटिव साइन यहां क्यों लगा रहे हैं? रिएक्टेंट के सामने निगेटिव साइन क्यों लगा रहे हैं? क्यों लगा रहे हैं निगेटिव साइन? ताकि रेट ऑफ रिएक्शन पॉजिटिव आए, रेट ऑफ रिएक्शन पॉजिटिव आए। क्योंकि बेटा ध्यान से समझना, क्योंकि जब भी आपने अपनी स्पीड निकाली होगी तो minus two kilometre per hour नहीं होगा कभी भी। अरे यार स्पीड हमेशा पॉजिटिव ही होगा ना यार, माइनस में कैसे होगा? तो किसी भी रिएक्शन का स्पीड नेगेटिव कैसे हो सकता है? पॉजिटिव ही होगा ना। तुमने कहा हाँ सर समझ में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा आया है, लेकिन आगे समझ में आएगा। Delta P upon delta R क्या किया? Change in concentration of product, delta P है। Time taken for the change, वो डेल्टा टी है। देखो बाद में लिखा मैंने T final minus T initial. तुमने कहा ठीक है सर, माइनस क्यों लगाया? क्यों माइनस लगा रहा हूं? क्योंकि जो डेल्टा आर है ना वो निगेटिव होगा, देखो, और उसके सामने माइनस लगाओगे तो मजा आएगा। देखो डेल्टा आर क्या निगेटिव है, माइनस लगाओगे तो पॉजिटिव हो जाएगा। डेल्टा पी पॉजिटिव, इसलिए यहां पे पॉजिटिव साइन रखना, और पॉजिटिव लिखो चाहे मत लिखो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तुमने कहा ठीक है भैया, अच्छी बात है, समझ में आ रहा है। ये वाला मैं छोड़ देता हूं ऐसे ही समझने के लिए, आगे बढ़ते हैं। आ, कहो तो ये वाला मिटा दूं समझने के लिए, बस ठीक है, चलो कोई नहीं, आगे बढ़ता हूं। ध्यान से समझना। जो रेट ऑफ रिएक्शन है बाबू, ध्यान से समझना, जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो दो टाइप्स होता है। अच्छा, इस रेट ऑफ रिएक्शन को करने से पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, क्वेश्चन कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? क्वेश्चन कर लेते हैं एनसीईआरटी का। क्या करते हैं? क्वेश्चन करते हैं एनसीईआरटी का, तब आपको समझ में आएगा कि सही चल रहे हैं कि गलत चल रहा है। फॉर the reaction, ये पहला इंटेक्स्ट का क्वेश्चन है। For the reaction R gives P, R gives P, the concentration of reactant, ये एनसीईआरटी का पहला इंटेक्स्ट का क्वेश्चन है। Reactant change, change from 0.03 to 0.02 0.02 M है M to M in 25 minutes, 25 minutes. इसमें दोनों रेट पूछा, मैं आपको सिर्फ एक, एक रेट पूछ रहा हूं। Calculate the, calculate the average rate of reaction, pause करके लगाना शुरू करिए, इन सेकंड्स। इसने मिनट का भी, अ, इसने सेकंड्स का भी पूछा, मैं आपको मिनट्स में पूछ रहा हूं, ठीक है। <clears throat> ठीक है सर। तुमने कहा सर पहला सवाल आप बताओ, दूसरा हम करेंगे। ये एनसीईआरटी का पहला इंटेक्स्ट का क्वेश्चन है, तो एनसीईआरटी का पहला क्वेश्चन है, ठीक है भैया, ठीक है। तुमने कहा सर रेट जो निकालना है सर वो रिएक्टेंट के बारे में दे रखा। हमने कहा यार बाबू रेट ऑफ रिएक्शन हमने यही बताया था, क्या अगर प्रोडक्ट है तो delta P upon delta T, और अगर रिएक्टेंट है तो minus delta R upon delta T. तुमने कहा सर ये डब्बा में क्यों नहीं लिख रहे हो, चाहे डब्बा में लिखो चाहे ना लिखो, ध्यान रखना ये प्रेशर नहीं है बेटा, प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन है, ठीक है ना। डब्बा में नहीं लिखो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, तुमको समझ में आना चाहिए रिप्रेजेंट करने का तरीका। तुमने कहा सर मेरे को समझ में आ रहा है, मेरे को समझ में आ रहा है कि सर रिएक्टेंट जो है वो पहले 0.03 था, बाद में 0.02 हो गया, टाइम लगा 25 मिनट। तो सर रिएक्टेंट है तो ये वाला फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, माइनस 0.02 माइनस फाइनल क्या है 0.02, पॉज करके लगा लो बेटा 0.03। और ऐसे ही क्वेश्चन एनसीईआरटी में है और ऐसे ही आपके एग्जाम में आएंगे, डिवाइडेड बाई 25 मिनट। 25 मिनट में उतने से उतना हो रहा है, घट रहा है, तो चेंज जो निकालोगे बेटा फाइनल माइनस इनिशियल करके निकालते हैं हमेशा। चेंज पता कि नहीं पता? अरे यार 1000 की नोट है तुम्हारे पास, तुमने कहा मैंने पैसा खर्च कर दिया, बेटा पैसा खर्च कर दिया 500 बचे, तो आप कैसे निकालते हो? 500 खर्च किया माइनस में ही आएगा ना यार। कुछ लोगों को यह भी नहीं समझ में आ रहा होगा। अरे यार छोड़ो ना यार, इधर देखो तो बेटा इसको घटाओगे तो क्या हो जाएगा, ये माइनस और इसमें से minus, minus of minus zero point zero one upon twenty five, यानी कि हो जाएगा zero point zero one by twenty five. बेटा ध्यान से समझो उसको, अगर 0.01 इसको मिटा देते हैं।
Zero point zero one by twenty five कर दूँ मैं, ऊपर क्या आएगा? एम, नीचे क्या आएगा? मिनट। तुमने कहा ठीक है सर, ये यूनिट भी लिख रहे हो, हमने कहा लिख देता हूँ। यानी कि अगर मैं इसको 100 बना लूँ तो 100 गुणे ten to the power minus four करना पड़ेगा। क्यों? अरे भैया 0.01 है तो 100 से गुणा करोगे पहले तो एक आएगा, फिर 100 से गुणा करोगे तो 100 आएगा, यानी टेन टू माइनस फोर करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फाइव। और यहाँ पे एम है, यहाँ पे नीचे मिनट है, तुमने कहा ठीक है सर भूलेंगे नहीं, अपॉन 25 से उड़ा दो चार आएगा, तो four into ten to the power minus four molarity minute inverse. ये आंसर है, ध्यान से देख लीजिए। कितने लोगों का सही था कमेंट करके बताइएगा, कितने लोगों का सही था कमेंट करके बताइएगा मेरे भाई। ठीक है सर, अच्छी बात है सर, ये आप सवाल करवा दे रहे हो। सुनो, जिसको अभी भी ना समझ में आया वो ये समझे कि रेट ऑफ रिएक्शन, ध्यान से समझना बाबू, ध्यान से समझो, रेट ऑफ रिएक्शन जो है वो दो टाइप का होता है। कौन कौन सा? एक तो एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन है, एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा, और एक है इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन, एक है instantaneous, instantaneous rate of reaction. वो राउल्स लॉ की स्पेलिंग मैंने R O U L T S लिख दिया था, तो कई बच्चे उस पर भी कमेंट कर रहे थे, यार स्पेलिंग स्पेलिंग चक्कर में काहे पड़े हो यार, हैं? कॉन्सेप्ट समझो ना बाबू। अब सोचो स्पेलिंग इतनी अच्छी होती तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में लेक्चर ना दे रहे होते, हैं? जाहिर सी बात है ना यार कि कुछ तो मजबूरियाँ होती है ना, लोग यूँ ही बेवफा थोड़ी होते हैं, कुछ तो कमी होगी ना तुम्हारे अंदर, तभी तो तुम यकीन फाइव पॉइंट ओ से पढ़ रहे हो। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? एक्सेप्ट करना सीखो। मैं बिल्कुल भोकाल नहीं बनाता हूँ कि मैं बहुत फराटेदार अंग्रेजी बोलता हूँ, हाँ, लेकिन बोलूँगा ये पता मेरे को, कोशिश नहीं कर रहा हूँ। अब पढ़ाऊँगा तो बेटा इंग्लिश टू इंग्लिश फिर तो हिंदी वालों को नहीं समझ में आएगा ना, इसीलिए लिखा इंग्लिश में जाएगा सब कुछ, एक्सप्लेन हिंदी इंग्लिश में किया जाएगा। समझ गए sir? Average rate of reaction कैसे बताऊँगा? <clears throat> ऐसे लिखूँगा, change of concentration in concentration, change of concentration of reactant और product in a time interval.
ठीक है, तुमने कहा सर जब रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के कंसंट्रेशन का चेंज किसी टाइम इंटरवल में देखा जाएगा तो क्या बोलेंगे उसे हम लोग? एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन बोलेंगे। देखो एकदम धीरे धीरे से पढ़ा रहा हूं। जब चेंज इन कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन माने मोलैरिटी, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट और product, change in concentration of reactant और product at, at a particular time. जैसे मान लो तुमने अभी नया नया कार चलाना सीखा है, तुमने नया नया कार चलाना सीखा है और तुम यहां से अपनी कार लेके निकल रहे हो, तुम यहां से अपनी कार लेके निकल रहे हो, ये तुम बैठे हुए हो, ठीक है भैया, मस्त स्पीड से जा रहे हैं। यहां पे एक खंभा है, यहां पे क्या है, पोल है, पोल, खंभा। अब ध्यान से समझना, जैसे मैं बोलूं कि यहां से यहां तक जाना है तो total distance upon total taken time, तो वो तो एक टाइम इंटरवल की बात होगी, एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन आएगा। मैं बोलूं कि जब इस खंभे को ये क्रॉस किया तो उस समय पे कितनी स्पीड थी, या मैं बोलूं कि t बराबर पांच पे यहां पे पहुंच रहा है, ये t बराबर जीरो है, यानी कि यहां से स्टार्ट किया है, दस सेकंड में यहां पे पहुंचता है, तो t बराबर फाइव पे इसकी स्पीड क्या होगी, एक पर्टिकुलर टाइम पे जो स्पीड निकालेंगे उसे बोलेंगे इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन। तुमने कहा सर समझ में नहीं आया क्या बोल रहे हो। इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन का बोलेंगे जब किसी पर्टिकुलर टाइम पे निकालेंगे, इसलिए उसको हम छोटे से रिप्रेजेंट करते हैं, डीसी अपॉन डीटी से रिप्रेजेंट करते हैं। क्या रिप्रेजेंट करते हैं? डीसी अपॉन डीटी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पर रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, plus minus delta C upon delta T. Delta C upon delta T का मतलब समझ रहे हो, चेंज इन कंसंट्रेशन, चाहे रिएक्टेंट का चाहे प्रोडक्ट का। तुमने कहा सर अलग से लिखना चाहें तो बेटा अलग से लिखना चाहो तो ऐसे लिख लो, plus delta P upon delta T, ठीक है, negative delta R upon delta T, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट। तुमने कहा ठीक है सर। यहां पे जो रेट ऑफ रिएक्शन लिखा जाएगा वो लिखा जाएगा plus minus DC upon DT. Plus minus DC upon DT क्यों किया मेरे दोस्तों? Plus minus DC upon DT क्यों किया? क्योंकि बहुत ही छोटे टाइम पीरियड में, बहुत ही छोटे टाइम पीरियड में जो कंसंट्रेशन में चेंज होगा उसे हम बोलेंगे इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन। अगर ये प्रोडक्ट में लिखना है तो प्लस डीपी बाई डीटी कर दो, अगर रिएक्टेंट में लिखना है minus D R upon DT कर दो। क्या मेरी बात समझ में आई?
ये सिंबल है रिप्रेजेंट करने का। ये क्या है? सिंबल है रिप्रेजेंट करने का। मैं बोल रहा हूँ कि तुम यहाँ से चलते हो 10 सेकंड में यहाँ पहुँच रहे हो। ये किसका घर है? मासूका का घर है। किसका घर है? मासूका का घर है। तो ज़ीरो से निकल के 10 सेकंड में तुम यहाँ पहुँचते हो। मैं बोलूँ कि स्पीड क्या थी? तो total distance upon total time. जब एक टाइम पीरियड में आप निकालोगे तो उसे एवरेज बोलेंगे। लेकिन मैं बोलूँ कि ये निरहू का घर था। निरहू का घर तुमने किस स्पीड से क्रॉस किया? या निरहू का घर तुमने टी बराबर पाँच पे क्रॉस किया तो उस समय पे तुम्हारी स्पीड क्या थी? तो किसी पर्टिकुलर टाइम पे, किसी पर्टिकुलर टाइम पे जब हम स्पीड निकालेंगे तो उसे हम बोलते हैं इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ़ रिएक्शन, क्योंकि पर्टिकुलर टाइम पे जब स्पीड निकालेंगे बेटा तो डेल्टा टी बहुत छोटा होगा, डेल्टा टी बहुत छोटा होगा। तो जब डेल्टा टी बहुत छोटा होगा तो उसमें चेंज भी तो बहुत छोटा आएगा ना, इसलिए डीसी अपॉन डीटी यूज़ करेंगे। सुनो यार, खत्म करो, एवरेज है तो डब्बा, delta C upon delta T plus minus, plus किसके लिए? प्रोडक्ट के लिए, माइनस की, माइनस किसके लिए? रिएक्टेंट के लिए। जब इंस्टेंटेनियस है तो क्या लिखोगे? Plus minus DC upon DT, plus किसके लिए? प्रोडक्ट के लिए, माइनस किसके लिए? रिएक्टेंट के लिए। ठीक है ना? तूने कहा ठीक है सर, समझ में आ रहा है, परेशान होने वाली कोई दिक्कत नहीं है सर, ठीक है सर, ओके। अब आओ ध्यान से समझो, जो रेट ऑफ़ रिएक्शन है ना एवरेज का, रेट ऑफ़ रिएक्शन एवरेज कैसे लिखूँगा मैं? मैं लिखूँगा plus minus delta C upon delta T. क्या लिखूँगा? Plus minus delta C upon delta T. जब मैं बोल दूँ कि डेल्टा टी, यहाँ पे लिमिट लगा दूँ, क्या लगा दूँ? लिमिट लगा दूँ, लिमिट लगा दे रहा हूँ, delta T goes to zero. जब ये टाइम पीरियड बहुत छोटा हो जाएगा तो एवरेज किसमें चेंज हो जाएगा? तो एवरेज चेंज हो जाएगा डीसी अपॉन डीटी में। किसमें चेंज आएगा? डीटी डीसी अपॉन डीटी में। यानी कि एवरेज रेट ऑफ़ रिएक्शन और इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ़ रिएक्शन में कोई डिफरेंस नहीं है, बस डिफरेंस है टाइम इंटरवल का। जब टाइम इंटरवल बहुत कम होगा तो इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ़ रिएक्शन बोलेंगे, जब टाइम इंटरवल ज़्यादा होगा तो एवरेज रेट ऑफ़ रिएक्शन बोलेंगे। मेरे भैया, मेरे बाबू, प्यारे प्यारे बच्चों, क्या मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही? तुमने कहा बिल्कुल सर समझ में आ रही है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। यार प्लीज़ एक बार देख के बताओ मतलब यार मुझे ऐसा क्यों लगता है कि तुम लोगों को मेरी बातें समझ में नहीं आती होंगी? आती हैं, बस कहता नहीं हूँ। सर आ रही हैं, चलो अच्छी बात।
ठीक है भैया, आ रही है तो अच्छी बात है। सुनो जरा, अगर मैं unit of rate of reaction की बात करूं, unit of rate of reaction की बात करूं, बेटा ध्यान से समझना, तो रेट ऑफ रिएक्शन तो बेटा यही है कंसंट्रेशन। अरे यार आप ऐसे नहीं लिखोगे delta C upon delta T, बिल्कुल सही बात है सर। अब बेटा ऊपर तो कंसंट्रेशन है ना, ऊपर कंसंट्रेशन है, नीचे क्या है, टाइम है। तुमने कहा बिल्कुल सही बात है सर। तो कंसंट्रेशन को हम मोलरिटी में मापेंगे, किसमें मापेंगे, मोलरिटी में। नीचे क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा, यानी कि मोलरिटी इनटू टाइम इनवर्स हो जाएगा, मोलरिटी इनटू टाइम इनवर्स हो जाएगा। अब सुनना, मोलरिटी बराबर होता है मोल्स बाई वॉल्यूम, यानी कि मोलरिटी को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं मोल इनटू लीटर इनवर्स। याद करो, याद करो, पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया है, कहां पढ़ाया, मोल में और सॉल्यूशन में। यानी कि हम इसे भी लिख, ऐसे भी लिख सकते हैं mole into litre into time inverse, mole into litre into time inverse. Time कुछ भी हो सकता है, टाइम कुछ भी हो सकता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तुमने कहा नहीं समझे, तो बेटा ये मोलरिटी इनटू सेकंड इनवर्स हो सकता है, ये मोलरिटी इनटू मिनट इनवर्स हो सकता है, ये मोलरिटी इनटू घंटा इनवर्स हो सकता है, ये मोलरिटी इनटू डे इनवर्स हो सकता है, ये molarity into while year inverse हो सकता है। तुमने कहा कुछ भी, हमने कहा कुछ भी, कोई टेंशन वाली बात नहीं, टाइम का कोई फिक्स टाइम नहीं है। तो बेटा यहां भी तो वैसे ही हो सकता है, मोलरिटी की जगह mole into litre inverse second inverse हो जाए, molarity into litre inverse minute inverse हो जाए। तुमने कहा मैं समझ गया सर, घंटा वर्ष, घंटा inverse, day inverse, year inverse भी हो सकता है। ये याद कर लो, आगे जरूरत पड़ेगी, परेशान मत हो। अभी दो चीजें पढ़ी हमने, देखो चाहे एवरेज हो चाहे इंस्टेंटेनियस हो, दोनों में तो कंसंट्रेशन अपॉन टाइम ही आ रहा ना यार। कुछ लोग सोचेंगे सर उससे क्यों नहीं निकाला, अरे यार समझो, उसमें बस छोटा सा डिफरेंस है, इसमें बड़ा सा है, उसमें छोटू सा डिफरेंस, इसमें बड़ा सा है। क्या मेरी बात समझ पाए कि नहीं समझ पाए? बेटा ये चैप्टर बहुत ही झन्नाटेदार चैप्टर है, किसी को भी ना समझ में आता हो तो भी समझ में आएगा, बस बेसिक चीजें आनी चाहिए। अब यार मोलरिटी तो आना ही चाहिए ना दोस्त, क्या मेरी बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? सर बात तो आपकी बहुत समझ रहे हैं, ठीक है आओ चलो समझते हैं। <clears throat> अब इसी रेट पे आगे बात करेंगे, ध्यान से समझना।
अगर मैं बोलूं कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट, इसका ग्राफ यहाँ सीख लो, इसका ग्राफ यहाँ पे सीख लो बेटा, बाद में आपको नहीं पढ़ने को मिलेगा। कहाँ पे? केमिकल इक्विलिब्रियम में, वहाँ तो हम सीखेंगे, यहाँ भी सीख लो, ठीक है। कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम का ग्राफ, ध्यान समझना, ये रिएक्टेंट की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अभी मैंने कुछ देर पहले बताया था, ये मैं बात कर रहा हूँ किसकी? प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है सर। ग्राफ किसके बीच बना रहे हैं सर? कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम के बीच, कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम के बीच। यहाँ भी ग्राफ किसका बना रहे हैं बेटा? कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम के बीच। बेटा रिएक्टेंट घटता है, प्रोडक्ट बढ़ता है। किसी भी रिएक्शन में रिएक्टेंट घटता है, प्रोडक्ट बढ़ता है, और जब दोनों, दोनों की स्पीड बराबर हो जाती है तो इक्विलिब्रियम आता है, वो इक्विलिब्रियम में बात करेंगे। रिएक्टेंट घटेगा तो रिएक्टेंट बेटा कहीं पे रहा होगा, मान लो यहाँ पे रहा होगा, यहाँ से क्या हो रहा, घट रहा है, ऐसे घटेगा, जाके कभी जीरो हो सकता है। प्रोडक्ट क्या रहा होगा, प्रोडक्ट पहले जीरो रहा होगा ना, ये ऐसे बढ़ेगा, क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट ऐसे बढ़ेगा, रिएक्टेंट ऐसे घटेगा। इसका ग्राफ बनाना नहीं सीखना है, बस तुम्हें पता होना चाहिए कि रिएक्टेंट ऐसे कर्व के फॉर्म में घटता है, प्रोडक्ट ऐसे कर्व के फॉर्म में बढ़ता है। ये बात तुम समझ लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ये बात तुम समझ लो, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ये ग्राफ कोई नहीं सिखाता, मैंने सिखा दिया, ठीक है सर, thank you, शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं, आओ जरा ध्यान से देखते हैं बेटा, परेशान मत हो, आराम से देखें। मैंने कहा अगर मुझे एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है, क्या निकालना है, एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है ग्राफ के माध्यम से, तो कैसे निकालो? हमने कहा सुनो, सब्र करो, सुनो जरा, सब्र करो बेटा, ध्यान से समझो। एक ग्राफ दिया है, ग्राफ पहचानो किसका, रिएक्टेंट का या प्रोडक्ट का। ग्राफ किसका, रिएक्टेंट का या प्रोडक्ट का। ग्राफ किसका, रिएक्टेंट का या प्रोडक्ट का। ग्राफ किसका, रिएक्टेंट का या प्रोडक्ट का। तुमने कहा सर कितनी बार चिल्लाओगे, पहचान लिया सर, प्रोडक्ट का। यहाँ पे कंसंट्रेशन C1 है, यहाँ पे टाइम T1 है, यहाँ पे कंसंट्रेशन C2 है, यहाँ पे टाइम T2 है। तुमने कहा ठीक है सर, ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है दो टाइम चाहिए अपने को, क्या चाहिए, दो टाइम चाहिए। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा बेटा, ये प्रोडक्ट का ग्राफ है, किसका ग्राफ है, प्रोडक्ट का। ये हमने पहचान लिया ग्राफ किसका है, प्रोडक्ट का है, कि उसी हिसाब से फॉर्मूला लगाऊँगा। सुनो मेरे भाई, अगर तुम कभी भूल भी जाना ना यार, तो रेट ऑफ रिएक्शन पॉजिटिव आना चाहिए, निगेटिव आए तो पॉजिटिव लगा देना, लेकिन हम आपको पूरा कॉन्सेप्ट सिखा रहे हैं। तो आपने कहा सर ये तो प्लस Plus delta P upon delta T कर दो, ऐसा एनसीईआरटी में लिखा है। किसी ने कहा sir plus delta C upon delta T कर, अरे हमने कहा बात वही है यार, ये लिखो चाहे वो लिखो, बात वही है। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, दोनों टर्म से, ये एनसीईआरटी में लिखा है, ये आपको मॉड्यूल वगैरह में दिखेगा। आप जो लिखोगे बेटा वो हो जाएगा C two minus C one, ध्यान से समझना, जो चेंज लिखा हमने वो C two minus C one, क्योंकि सी वन इनिशियल है, सी टू फाइनल है, दो, दो जगह पे एक्सपेरिमेंट दे रखा। तो सी टू पे टाइम क्या है, टी टू है, और सी वन पे टाइम टी वन है। क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं? सी टू बड़ा है सी वन से, देखो सी टू बड़ा है सी वन से तो पॉजिटिव होगा, टी टू बड़ा है टी एम से तो क्या, टी वन से तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव होगा। ये टाइम का ग्राफ है और ये कॉन्सेंट्रेशन का ग्राफ है। तुमने कहा ठीक है सर, समझ में आ रहा है। क्या इतनी बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आ गया भाई, ठीक है सर। अगर मान लो सर ग्राफ ऐसा गिवन हो, मान लो सर ग्राफ ऐसा गिवन है और आपको दो डेटा दे रखा है कोई भी टाइम पीरियड में, एक ये दे रखा है और एक ये दे रखा है, इस पे आपको टाइम ये दे रखा है, इस पे आपको टाइम ये दे रखा है। ये ग्राफ किसका है, ध्यान से समझ लो, ग्राफ है टाइम का, ये हो जाएगा टी वन, ये हो जाएगा टी टू। टी वन पे कंसंट्रेशन सी वन है, टी टू पे कंसंट्रेशन सी टू है। ग्राफ किसके बीच है, कंसंट्रेशन। बेटा अभी कुछ देर पहले हमने देखा था ग्राफ ये किसका है, ये ग्राफ है रिएक्टेंट का। ग्राफ किसका है बाबू, ये ग्राफ है रिएक्टेंट का। तो ध्यान से समझना, अगर मैं रेट ऑफ रिएक्शन लिखूंगा तो क्या यहां पे minus D C by D T लिखना पड़ेगा? तुमने कहा हाँ। या फिर मैं ऐसे बोल दूं minus delta R by delta T. अरे भाई रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन या कंसंट्रेशन बात तो एक ही है ना। ऐसा एनसीईआरटी में लिखा है, ऐसा मॉड्यूल में लिखा जाता है, दोनों का मतलब एक ही है कि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में चेंज अपॉन चेंज में जो टाइम लगा है वो। तो बेटा रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा बाबू, माइनस, अगर मैं C two minus C one लिख रहा हूं, ध्यान से समझना, तो सी टू पे टाइम है टी टू और सी वन पे टाइम है टी वन, तो C two minus C one upon T two minus T one लिखूंगा। सी टू देखो छोटा है, सी टू देखो छोटा है सी वन से, यानी कि यहां पे जब घटाएंगे तो माइनस आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और नीचे टी टू बड़ा है टी वन से, टी टू बड़ा है टी वन से, तो यहां भी पॉजिटिव हो जाएगा, यहां भी पॉजिटिव हो जाएगा, और ओवरऑल क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। इसीलिए, इसीलिए हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं, इसीलिए हम माइनस साइन लगाते हैं।
तुमने कहा सर समझ में नहीं आ रहा। आएगा भैया, कैसे नहीं आएगा, एक सवालिया करके तो देखते हैं। आइए क्वेश्चन करते हैं। चलिए पहला सवाल मैं बताऊंगा, ठीक है, परेशान मत हो। क्वेश्चन नंबर वन, चलो पॉज करो निकालो, पॉज करो निकालो भैया, पॉज कीजिए निकालिए। आ गया। तुमने कहा सर मैंने देखा ये प्रोडक्ट का है, हमने कहा अगर भूल भी जाओगे तो प्लस लगा देना, तुमने कहा ठीक है। तुमने कहा sir rate of reaction plus के लिए, रेट ऑफ रिएक्शन प्रोडक्ट के लिए क्या होता, plus delta C upon delta T. हमने कहा हाँ, plus delta C upon delta T. तुमने कहा सर इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात ही नहीं थी सर, रेट ऑफ रिएक्शन हम ऐसे लिख देते sir, C two minus C one divided by T two minus T one. हमने कहा लिख दो। तुमने कहा सर सी टू किसको मानो, किसी को भी मान लो, सी टी किसी को भी मान लो भाई। तुमने कहा सी टू इसको मान लो, हमने कहा मान लो, तो टी टू ये हो जाएगा, सी वन इसको मानोगे टी वन ये हो जाएगा। अरे जाहिर सी बात है ना, टी वन पे, टी वन पे कंसंट्रेशन सी वन होगा, टी टू पे कंसंट्रेशन सी टू होगा। तो मैं मान लूं zero point zero three minus zero point zero one upon zero point zero three पे समय क्या था, ट्वेंटी माइनस टेन, तो बेटा हो जाएगा zero point zero two by ten, यानी कि zero point zero zero two. Concentration है ऊपर मोलरिटी, नीचे है सेकंड, तो जाएगा मोलरिटी सेकंड इनवर्स। बताओ कितने लोगों का सही था? समझ में आ रहा है क्या? अरे बउआ समझ में आ रहा है क्या? आ रहा है? तुमने कहा सर रेट ऑफ रिएक्शन बता दिया, हमने कहा रेट ऑफ रिएक्शन बता दो, कोई टेंशन नहीं है। तुमने कहा ठीक है सर। अब थोड़ा सा अपडेट सवाल, <clears throat> अब आएगा मजा। कैसे आएगा मजा, इधर देखना।
पाँच सेकंड, दस सेकंड, बीस सेकंड, ठीक है। One M, two M, three M. Confuse बिल्कुल मत होना, कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। दो क्वेश्चन है। पहला है rate of reaction five to ten second क्या होगा। दूसरा क्वेश्चन है rate of reaction ten to twenty second क्या होगा। तीसरा क्वेश्चन है rate of reaction five to twenty second क्या होगा। <clears throat> पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए, पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए। पॉज कर लिया। सुनो, स्टैंडर्ड सवाल बाबू, ध्यान से समझना। अब की बार तुम्हें तीन डेटा दे रखा, कह रहा कि नहीं मुझे एवरेज चाहिए। मतलब जब हम घर से निकले थे, बीच में निरहू का घर था, निरहू के आगे मासूका का घर, तो कह रहा कि अब की बार तुम अपने घर से निरहू के घर का स्पीड बताओ एवरेज, और निरहू के घर से मासूका के घर का स्पीड बताओ एवरेज, और एक बार स्पीड बताओ अपने घर से मासूका के घर का स्पीड। तुमने कहा अच्छा खेल रहे हो, क्योंकि बेटा स्पीड तो सेम होगी नहीं, कहीं गड्ढा होगा कहीं प्लेन होगा। बात समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? जब तुम घर से चलते एक स्पीड से थोड़ी चलते हो, अलग अलग स्पीड से चलते हो ना, उसी हिसाब से। तुमने कहा सर इसका कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है सर, दस वाले पे क्या है, दस वाले पे दो है, अरे भैया टू माइनस पांच वाले पे कितना है, एक कर दिया, अपॉन दस माइनस पांच कर दिया, सर एक बटा पांच आ गया, मोलरिटी इंटू सेकंड इनवर्स। हमने कहा वाह क्या बात है, सॉल्व कर लिया बंदे ने। तुमने कहा सर बीस सेकंड पे तीन है, दस सेकंड पे दो है, पांच सेकंड पे एक है, पांच से दस पूछा था तो इतने में चेंज कितना हुआ सर, दो माइनस एक अपॉन दस माइनस पांच, क्योंकि ये प्रोडक्ट है। तुमने कहा सर अभी भी मौका है, पॉज करो सॉल्व करो, पॉज करो सॉल्व करो। तुमने कहा सर बीस पे, बीस वाले को फाइनल मानो, बीस पे क्या है कंसंट्रेशन, तीन है, और दस पे क्या है, दो है, टाइम कितना लगा बाबू, बीस में से सर दस घटा दें, अरे हाँ भैया एक अपॉन दस हो गया, मोलरिटी इनटू सेकंड इनवर्स। तुमने कहा सर दोनों स्पीड सेम नहीं आया, अरे जरूरी थोड़ी है सेम आएगा, जरूरी थोड़ी है।
इसको करो, कौन करके बताएगा? मी फ़र्स्ट नहीं। कह रहा पाँच से बीस तो बेटा बीस पे तीन है, पाँच पे एक है, अपॉन अपॉन समय कितना लगा? बीस माइनस पाँच, दो बटे पंद्रह, मोलरिटी इंटू सेकंड इनवर्स। तुमने कहा, सर, खेलना सीख रहे हैं, सर। मस्त आपने बताया, जब एक ही दिया था तो कोई टेंशन ही नहीं था। जब एक ही दिया था तो कोई टेंशन ही नहीं था, सर। फाइनल माइनस इनिशियल करके निकाल लिया। अगर दो दिए हैं, सर तो अलग अलग रेट होगा, उनका भी करके निकाल लिया। हमने कहा, बहुत अच्छी बात है। <coughs> बहुत अच्छी बात है दोस्तों। अब मान लो ऐसे रिएक्टेंट का गिवन हो, मान लो ग्राफ ऐसे रिएक्टेंट का गिवन हो, ठीक है भैया, ठीक है सर, चलो इसका बताओ और एक और ग्राफ बना देता हूं। ये पाँच सेकंड है, ये दस सेकंड है, ठीक है, ये वन एम है, ये फोर एम है, ठीक है सर। ये दस सेकंड है, ये बीस सेकंड है, ये तीस सेकंड, ठीक है ना, सेकंड्स में टाइम दे रखा, ओके। ये वन एम है, ये टू एम है, ये थ्री एम है, ठीक है भैया। इसका रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है और इसका रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है। चलो पॉज करके शुरू करो, दस से बीस, पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन यहां लगा देते हैं। रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है बीस से तीस, और तीसरा क्वेश्चन है रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है दस से तीस, ठीक है।
चलो पॉज करो। तुमने कहा सर ये रिएक्टेंट का ग्राफ है, ये रिएक्टेंट का ग्राफ है। अपन सर निकालेगा रेट ऑफ रिएक्शन, हमने कहा निकाल लो, तुमने कहा minus delta C upon delta T करूँगा, मैंने कहा कर दो, तुमने कहा minus C two minus C one upon T two minus T one करूँगा, पहला है इसलिए समझा रहा हूँ। तुमने कहा ठीक है। तुमने कहा सर सी टू किसे मानू, हमने कहा ऊपर वाले को हमेशा सी टू माना करो यार, अच्छा लगेगा। तुमने कहा ठीक है सर, ठीक है सर, इसको सी टू मान रहा हूँ। तो सी टू अगर मैं चार मान लिया, तुमने कहा नहीं सर मैं तो इसको मानूँगा, अरे यार किसी को मान लो, चलो इसको मान लें, माइनस ऑफ एक माइनस चार, सी टू माना इसको, सी वन माना इसको, अपॉन सी टू पे टाइम क्या था दस, दस माइनस पाँच क्या हो जाएगा पाँच, तो क्या हो जाएगा minus of minus three plus three upon दस में से पाँच गया पाँच, मोलरिटी इंटू सेकेंड इनवर्स। मैंने कहा ठीक है सर। बेटा इसमें भी समय है अभी, निकाल लो। बेटा इसका अगर आप निकालोगे, ध्यान से समझना, इसका आप निकालोगे तो आप लिखोगे माइनस सी टू, आप किसी को भी मान लो, मैं कहता हूँ जिसका टाइम ज्यादा है उसको सी टू मानो, दस से बीस, बीस वाले को सी टू मान लो, टू माइनस बीस वाले को मैंने सी टू मान लिया, दस वाले को क्या मान लिया मैंने सी वन, हो जाएगा थ्री अपॉन, बेटा जो बीस पे है वो टू है, जो दस पे है बेटा वो थ्री है, तो बीस माइनस दस, तो ऊपर आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन और माइनस कितना हो जाएगा plus one upon ten, molarity into second. अब बेटा यहाँ पे ध्यान से समझना, अगर ना समझ में आया तो तीस माइनस बीस पहले कर दो, और ना समझ में आया तो तीस माइनस दस कर दो, बेटा अपने आप आंसर आ जाएगा। तीस पे कंसंट्रेशन क्या है, एक है, तो माइनस एक, बीस पे कंसंट्रेशन क्या है दो, तो एक में से दो गया माइनस एक, और माइनस एक आगे माइनस है तो प्लस एक, एक बटा दस मोलरिटी इंटू सेकेंड इनवर्स। क्या बात, अब की बात स्पीड सेम आ रही है। अब बेटा ध्यान से समझो, तीस माइनस दस कर दिया तो तीस पे कंसंट्रेशन क्या है, एक है, माइनस माइनस तो लगेगा ही क्योंकि minus C two minus C one है। दस पे कंसंट्रेशन कितना है, तीन है, तो बेटा ध्यान से समझो, तो माइनस टू हो जाएगा टू बाई ट्वेंटी, यानी कि one by ten molarity into second inverse हो जाएगा। यानी कि, यानी कि दस से बीस वाली स्पीड सेम है, बीस से तीस वाली स्पीड सेम है, और दस से तीस स्पीड सेम है। यानी कि जब वो घर से निकला तो घर से निकलने और निरहू के घर के बीच का जो स्पीड था, निरहू से मासुका के घर के जो बीच का स्पीड था वो सेम था। क्या मेरी बात समझ में आई? ठीक है सर, समझ में आ चुकी। ठीक है, ठीक है सर, होमवर्क दे दो एक, आओ होमवर्क दे देते हैं, करना। ठीक है प्यारे बच्चों, करना तुम। ये होमवर्क नंबर, ये होमवर्क नंबर वन है, परेशान मत हो, धीरे धीरे पढ़ाऊँगा, एकदम समझ में आएगा। होमवर्क नंबर टू, ठीक है।
यहाँ पे दे दिया मैंने टू एम, यहाँ दे दिया ज़ीरो पॉइंट फाइव एम, ठीक है। और यहाँ पे दे दिया पाँच सेकंड, यहाँ पे दे दिया बीस सेकंड, ठीक है भैया। यहाँ दे दिया दस मिनट, यहाँ पे दे दिया बीस मिनट, कोई बात नहीं, मिनट इनवर्स में आ जाएगा। यहाँ पे दे दिया टू एम, यहाँ पे दे दिया सिक्स एम, ठीक है भैया। यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन बतानी है और यहाँ पे रेट ऑफ रिएक्शन बतानी। तुमने कहा सर सिर्फ एक ही डेटा दे रखा तो जाहिर सी बात है उसी के बीच बतानी होगी, जब अलग अलग डेटा देता तो अलग अलग के बीच पूछता आपसे, ठीक है सर, ठीक है sir. Instantaneous rate of reaction, instantaneous rate of reaction कैसे निकालेंगे, ध्यान से समझो बेटा। ये तो बहुत सिंपल है, सिंपल क्या, मैं ग्राफ के माध्यम से समझा दे रहा हूं और उम्मीद करता हूं कि आपको भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। किसी पर्टिकुलर टाइम पे निकालना है, मैंने मान लिया इस टाइम पे निकालना, इस टाइम पे निकालना, किस टाइम पे निकालना है, इस टाइम पे निकालना। जिस भी टाइम पे निकालना है, ध्यान से समझना, जिस भी टाइम पे निकालना है उसमें क्या निकाल लो, स्लोप निकाल लो, उस पे क्या निकाल लो, स्लोप, और ये आएगा थीटा। तो स्लोप बराबर हो जाएगा m बराबर हो जाएगा tan theta, तो रेट ऑफ रिएक्शन जो हो जाएगा वो tan theta हो जाएगा। क्या हो जाएगा, tan theta हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा बाबू, रेट ऑफ रिएक्शन हो जाएगा DC by minus DC by DT. अरे क्या हो जाएगा, माइनस डीटी बाई डीटी। और बेटा जो tan theta होगा ना वो हो जाएगा डीसी बाई डीटी। चलो एक वेरिफिकेशन इसमें करेक्शन कर दे रहा हूं। जो m होगा वो tan theta होगा, वो डीसी बाई डीटी होगा। डीसी बाई डीटी क्या होगा, अरे भाई कंसंट्रेशन और टाइम के बीच का ग्राफ है।
अब किसी पॉइंट पे तुमने डिफरेंशिएट किया तो उस पे जो आप लाइन खींचोगे वही तो स्लोप आएगा ना, फिजिक्स वाले सर ने पढ़ाया होगा। तो बेटा tan theta बराबर क्या हो जाएगा? tan theta बराबर क्या हो जाएगा? स्लोप। लेकिन रेट ऑफ़ रिएक्शन होता minus D C by D T, तो रेट ऑफ़ रिएक्शन हो जाएगा माइनस tan theta. क्या हो जाएगा? माइनस tan theta हो जाएगा। ये बात आपको सीधे सीधे याद रखनी है, डायरेक्ट याद रखनी है। माइनस tan theta हो जाएगा। तुमने कहा मैं नहीं मानता हूँ बेटा, थीटा 90 डिग्री से ज्यादा होगा और आपको पता है 90 डिग्री से ज्यादा होगा थीटा, तो tan theta क्या आएगा? निगेटिव आएगा। निगेटिव निगेटिव क्या हो जाएगा? पॉजिटिव हो जाएगा। तुमने समझा कि नहीं समझा? अरे समझा कि नहीं समझा? तुमने कहा सर समझा नहीं मैं। एग्जाम्पल देखो, मान लो एक कर्व दे रखा, एक कर्व दे रखा है, सुनना जरा ऐसे करके, ठीक है। अब किसी लाइन पे हमने, हमने किसी पॉइंट पे, हमने किसी पॉइंट पे स्लोप खींच लिया, ठीक है, ओके सर, ओके सर। इस पे थीटा जो बन रहा है वो बन रहा है 135 डिग्री। कितना? 135 डिग्री। अब बेटा एंगल तो फिजिक्स वाले सर ने सिखाया होगा, अब एंगल भी बताऊँगा क्या मैं? तुमने कहा नहीं सर। तो बेटा यहाँ पे जो रेट ऑफ़ रिएक्शन होगा ना, वो आपको याद रखना माइनस टेन थीटा होगा सिर्फ इंस्टेंटेनियस के लिए। तो तुमने कहा रेट ऑफ़ रिएक्शन हो गया minus tan one thirty five degree, और टेन वन थर्टी फाइव की वैल्यू होती है 90 प्लस forty five, 90 plus forty five. तो तुमने कहा हाँ याद आ गया sir, minus of minus one यानी कि क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, और रेट ऑफ रिएक्शन हमें पॉजिटिव करना था। यानी कि तुम्हें मोटा मोटा सिर्फ ये याद रखना, इस पर न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते हैं, न्यूमेरिकल एवरेज पे पूछे जाते हैं, पूछा भी जाएगा तो मैंने समझा दिया। थीटा हमेशा एक्स एक्सिस से ऐसे निकलते हैं। कुछ लोग सोच रहे हैं ये थीटा नहीं, ये थीटा नहीं है, tan theta कौन सा होता है, ये होता स्लोप, ये कुछ दूसरा एंगल होगा। ये पता चल जाए तो ये पता चल जाएगा, ये पता चल जाए तो ये पता चल जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तुमने सुना, तुमने कहा सर जो स्लोप होता है क्या ये मुझे बात पता होनी चाहिए? हमने कहा हाँ, ये जब आप डिफ्रेंशिएट करते हो तो आपको पता होगा डिफ्रेंशिएट करते समय क्या आता है, आपको स्लोप ही पता चलता है। तुमने कहा हाँ, अगर D Y by D X, अगर वाई वर्सेस एक्स का ग्राफ होता था तो D Y by D X बराबर tan theta होता था। तुमने कहा हाँ सर। अगर कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम है तो D C by D T क्या tan theta होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा सर, बिल्कुल होगा सर। प्रूव करके बता रहा हूं, समझा के बता रहा हूं, सवाल करके बता रहा हूं। तुमने कहा सर ये रिएक्टेंट का ग्राफ था, प्रोडक्ट वाले में बताऊं तो बेटा प्रोडक्ट वाले में ध्यान से देखना, प्रोडक्ट वाले में क्या होगा? प्रोडक्ट वाला तो और आसान है, प्रोडक्ट वाले में ऐसे जाएगा, <clears throat> मान लो तुम कोई लाइन खींच देते हो ऐसे, और टच कहाँ पे किया? टच किया यहाँ पे। तो बेटा इस पॉइंट पे, जिस भी पॉइंट पे तुम्हें निकालना है उस पे स्लोप खींच लो और ये बनाएगा थीटा। जिस भी पॉइंट पे, जिस भी पर्टिकुलर पॉइंट पे तुम्हें रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है उस पे स्लोप खींच लो। स्लोप खींचोगे मेरे भाई, ध्यान से समझना, स्लोप जब खींच लोगे तो एक थीटा बनाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो स्लोप होगा वो हो जाएगा एम, और एम बराबर क्या होता है, अरे फिजिक्स में पढ़ा होगा ना यार, केमिस्ट्री, अरे मैं कहता हूँ कहीं भी पढ़ा होगा, I equal to M X plus C पढ़ा है ना, एम क्या होता है, स्लोप होता है, बराबर tan थीटा होगा, और tan theta क्या होता है, D C by D T होता है। तुमने कहा ठीक है सर, ये बात पता चल गई। यहाँ पर रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा, ये प्रोडक्ट है तो plus D C by D T होगा, यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, सीधे सीधे tan theta हो जाएगा, सीधे सीधे क्या हो जाएगा, tan theta हो जाएगा। बस इतना याद कर लो मेरे भाई, बस सिर्फ इतना याद कर लो मेरे भैया, सिर्फ इतना याद कर लो मेरे भाई, अपने आप समझ में आ जाएगा कि अगर रिएक्टेंट है तो माइनस tan theta, product है तो प्लस tan theta, बस खत्म, बस खत्म हो जाएगा मेरे भाई, बस खत्म हो जाएगा मेरे भाई। क्या मेरी बात समझ में आई? प्लीज बउआ बताएँ, क्या मेरी बात समझ में आई क्या? मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्या मेरी बात समझ में आई? क्या मेरी बात समझ में आई क्या? ठीक है, समझ में आ गई है सर, चलो आगे बढ़ो। ठीक है, ग्राफ खत्म हुआ और रिएक्शन से शुरू करो। अगर मैंने कोई रिएक्शन लिखा ए गिव्स बी, तो रिएक्शन को देख के मेरे को समझ में आ चुका है कि रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा वो minus delta A upon delta T होगा। तुमने कहा हाँ सर, वो delta A upon delta T होगा, और रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा वो plus delta B upon delta T होगा। हमने कहा ये डब्बा लगा दो, इससे पता चलेगा कंसंट्रेशन है। तुमने कहा लेकिन सर ये जो रेट है ना, ये एवरेज रेट है, ये क्या है, एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन है। ठीक है भैया, तुमने कहा अगर मुझे इंस्टेंटेनियस लिखना हो तो कैसे लिखोगे, तो रेट ऑफ रिएक्शन होगा minus D A upon D T, और रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा वो हो जाएगा plus D B upon D T. तुमने कहा सर इतना पढ़ने के बाद ये बात तो समझ में आ गई है कि इंस्टेंटेनियस इंस्टेंटेनियस ये जो डब्बा है ना डेल्टा, वो बड़े चेंज के लिए तो एवरेज के लिए लगाते हैं, जो डी है ना वो छोटे चेंज के लिए। तुमने कहा सर, तुमने कहा सर रिएक्टेंट के सामने नेगेटिव का साइन लगाना, प्रोडक्ट के सामने, प्रोडक्ट के सामने पॉजिटिव का साइन लगाना, क्योंकि रिएक्टेंट डिक्रीज होता है इसलिए वो नेगेटिव आता है, तो नेगेटिव को पॉजिटिव बनाने के लिए हम नेगेटिव साइन लगाते हैं। तुमने कहा ठीक है सर, और ये दोनों आपस में बराबर होंगे। ठीक है भैया, चलो एक छोटी सी इक्वेशन लिखते हैं। A plus B gives C plus D, यानी कि मुझे अगर रेट ऑफ रिएक्शन लिखना है, मैंने कहा रेट ऑफ रिएक्शन लिख दो, तुमने कहा कौन सा, मैंने कहा एवरेज लिख दो, तो तुमने कहा भैया एवरेज लिखने के लिए मुझे पहले मैं, पहले मैं इसके बराबर लिख दूं, हमने कहा लिख दो, तुमने कहा minus D A by D T होगा और minus D B by D T भी होगा। हमने कहा तो बराबर करते जाओ, minus D B by D T भी होगा और plus D C by D T भी होगा और plus D D by D T भी होगा। तुमने कहा सर एक चीज आपने गलती कर दी, हमने कहा क्या, तुमने कहा सर ये इंस्टेंटेनियस है, हमने कहा कोई बात नहीं इंस्टेंटेनियस। अगर मान लो मुझे एवरेज लिखना होता, रेट ऑफ रिएक्शन अगर मुझे एवरेज लिखना होता तो कोई टेंशन नहीं है। माइनस, तुमने कहा ये सब बराबर कैसे हुए, अरे यार रेट बराबर ये है, रेट बराबर वो है, रेट बराबर वो है, रेट बराबर वो है, तो सब आपस में बराबर नहीं हो जाएँगे जब रेट के बराबर है। तुमने कहा हाँ सर समझ में आ गया, minus delta A upon delta T हो जाएगा, minus delta B upon delta T हो जाएगा। परेशान मत हो, अगर आज इस पे सवाल नहीं कर पाएँगे तो हम लोग कल भर भर के क्वेश्चन करेंगे, और आप भी जाके करिएगा, परेशान मत होइएगा, कल रिवाइज कराऊँगा पहले आते ही। Plus delta T upon delta T हो जाएगा। तुमने कहा ठीक है सर, बहुत सिंपल सवाल दे रहे हो सर, समझ में आ रहा है, इसमें कोई टेंशन वाली बात है क्या? हमने कहा नहीं, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है, चाहे इंस्टेंटेनियस लिखो चाहे एवरेज, बस ध्यान रखना डब्बा और डी में डिफरेंस, डब्बा और डी में डिफरेंस। तुमने कहा सर समझ में आ रहा है, पकड़ लिए हैं सर, एक एग्जांपल करके बताते हैं। PCl5 gives PCl3 plus Cl2। तुमने कहा सर अगर मुझे इसका कोई भी एक लिखूँगा, तुमने कहा सर इंस्टेंटेनियस लिखो सर, अगर मैं इंस्टेंटेनियस लिखूँगा बेटा minus D PCl5 divided by D T और बराबर होगा प्लस, क्योंकि ये प्रोडक्ट है, plus D P C L three upon D T. अरे जैसे A gives B plus C था, वैसे ही तो ये भी है ना, ए की जगह क्या हो गया, पी सी एल फाइव हो गया, समझ गए sir, plus D C L two upon D T हो गया। ठीक है सर। अब एक एनसीईआरटी का भी क्वेश्चन कर लेते हैं। एनसीईआरटी में है H G plus C L two gives H G C L two. State का कोई फर्क नहीं पड़ता है, स्टेट का कोई फर्क नहीं पड़ता, ये लिक्विड हो, मैं कहता हूं ये गैस हो और ये सॉलिड बना ले, ध्यान समझना, कोई फर्क नहीं पड़ता स्टेट का, सबको लिखना है, ध्यान से समझिएगा। तो आप लिखोगे रेट ऑफ रिएक्शन, अगर इंस्टेंटेनियस लिखूं मैं तो आप लिखोगे minus D H G upon D T और बराबर किसके होगा, minus D C L two upon D T के। माइनस साइन क्यों लगा, क्योंकि दोनों रिएक्टेंट हैं, प्लस का साइन लगेगा, D H G C L two upon D T हो जाएगा। क्या मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, क्या सबको समझ में आया कि नहीं आया? तुमने कहा सर समझ में आ रहा है, अगर रिएक्टेंट है तो नेगेटिव का साइन लगाना है, प्रोडक्ट है तो पॉजिटिव का साइन लगाना है, बस इतना ही करना है ना। हमने कहा हाँ बिल्कुल इतना ही करना है। तुमने कहा चलो अच्छी बात है, अच्छी बात है सर, ध्यान से समझना। अभी तक मैंने जो रिएक्शन लिखी थी वो A plus B gives C plus D लिखी थी। तुमने कहा ठीक है सर, अच्छी बात है। तो इसका जब तुमने रेट ऑफ रिएक्शन लिखा था, इंस्टेंटेनियस ही लेके चलूंगा क्योंकि दोनों एक ही जैसा होगा, तो minus D A upon D T बराबर minus D B upon D T, और ये बराबर था plus D C upon D T के बराबर था plus D D upon D T के। अब यहां पे एक मैं टर्म जोड़ना चाहूंगा, ए के डिसअपियर होने की रोट, रेट और सी और डी के बनने की रेट, अभी बाद में एंट्री करेंगे, पहले ध्यान से समझ लो। लेकिन अगर मैं बोल दूं कि ये ए, ए आ जाए, ये बी बी आ जाए, ये सी सी आ जाए, प्लस डी डी आ जाए, पहले समझ लो लिखना कैसे है, पूरी थ्योरी एक्सप्लेन करूंगा, आप परेशान मत हो बेटा, ध्यान से समझना। रेट ऑफ रिएक्शन इंस्टेंटेनियस का बेटा, जब स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक है तब तो कोई टेंशन ही नहीं है, तब तो कोई टेंशन ही नहीं है, लेकिन एक के अलावा कुछ आएगा, एक के अलावा कुछ आएगा तो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से भाग करना है, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से भाग करना है। तो भाग करने के दो तरीके, जैसे मैंने लिखा कि जैसे मैंने लिखा कि x में भाग कर दो a का, तुमने कहा ठीक है, या फिर ऐसे लिख दो वन बाई ए से मल्टीप्लाई कर दो x में, क्या दोनों बातें ठीक है कि नहीं ठीक है? तुमने कहा हाँ सर अच्छा मैथ सिखा रहे हो सर, x में a का भाग करोगे या फिर वन बाई ए से मल्टीप्लाई करोगे, बात तो एक ही सर, इतना मैं भी जानता हूँ। मैंने कहा नहीं, मैं उन लोगों को बता रहा हूँ जिनका मैथ में एम ही गायब है, एथ में चल रहे हैं, ध्यान से समझना। तो ये हो जाएगा one by A into minus D A by D T. तो ए जैसे लिखते थे वैसे लिखो ना, कुछ लोग परेशान हो जाएँगे, कहेंगे इसमें बदल रहा है, D A by D T. अब कुछ लोग सोच रहे घटा रहे, घटा नहीं रहे, ब्रैकेट के बाहर लिखा तो गुणा हो रहा है, क्या हो रहा है, गुणा हो रहा है, बराबर one by B into minus minus D B by D T, और ये बराबर हो जाएगा one by C into minus plus minus क्यों, प्लस ही होगा ना, D C by D T plus D C by D T. तो प्लस लिखो चाहे मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मैं यहां से हटा दे रहा हूं, मैं यहां से हटा दे रहा हूं D C by D T बराबर वन बाई डी और हो जाएगा D D upon D T. अब कुछ लोग परेशान हो रहे हैं सर ये कैसे लिख दिया, बेटा इसको आप ओपन करके भी लिख सकते हो। कैसे, पहली बार लिख रहा हूं इसलिए समझा दे रहा हूं। गुणा कर दो, हो जाएगा minus D A upon A D T. अरे भैया गुणा हो गया ना, तो नीचे में ही तो होगा ना गुणा, नीचे में ही तो गुणा होगा ना यार, या वन बाई ऐसे कर लो, ऐसे नहीं लिखना है तो ऐसे कर लो, minus one by A into D A by D T. अरे भाई अब तो ओवरऑल माइनस आ गया ना, तुमने कहा हाँ सर समझ में आ रहा, चाहे अंदर लिखो चाहे बाहर लिखो, ठीक है, ध्यान रखना अंदर ही लिखने की कोशिश करना, गुणा भाग बाहर से करना। इसे ऐसे लिख दो, minus one by B into D B by D T लिख दो। क्या मेरी बात समझ में आ रही? बाकी तो सब सेम ही रहेगा। तुमने कहा ठीक है, इसके टर्म में मत लिखना कभी भी। <clears throat> तुमने कहा एक बात, दो बात समझ में आएंगी। क्या? स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करना है। क्या? स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करना है। और पहले हम सीख चुके हैं कि रिएक्टेंट में क्या लगाना है, निगेटिव का साइन, प्रोडक्ट में क्या लगाना है, पॉजिटिव का साइन। तो चलिए रेट ऑफ रिएक्शन लिखते हैं।
जैसे हमने लिखा ए गिव्स टू बी, तो बेटा इसका रेट ऑफ रिएक्शन अगर मैं इंस्टेंटेनियस का लिखूं, मैं हमेशा इंस्टेंटेनियस का ही लिखूंगा, तब लिखोगे minus D A by D T, और इसका मैं रेट ऑफ रिएक्शन अगर बी के फॉर्म में लिखूं तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, प्लस, ऐसे लिख दूं मैं वन बाई टू इंटू, या फिर ब्रैकेट लगा दो, तुमने कहा नहीं ब्रैकेट लगाऊंगा, लगा दो bracket, D B by D T. और जब दोनों ही रेट हैं तो क्या मैं सीधे सीधे यहां पे ऐसे ना लिख दूं, plus one by two into D B by D T. तुमने कहा बिल्कुल सही बात है, सही बात है सर, समझ में आ गया। सुनो जरा, अगर मैं लिख दूं two A plus three B gives four C plus five D, ध्यान से समझना, तो रेट ऑफ रिएक्शन का टर्म कैसे लिखना बेटा, टेक्निक सिखा रहा हूं, जुगाड़ है ये, थ्योरी खत्म हो गई है, उससे आप नहीं कर पाओगे, टेक्निक सीखो। तो रेट ऑफ रिएक्शन कैसे लिखोगे इंस्टेंटेनियस का, कैसे लिखोगे इंस्टेंटेनियस का, कैसे लिखोगे, अब लिखोगे one by two minus D A upon D T, और ये बराबर किसके हो जाएगा बेटा, one by three minus D B by D T के, और ये बराबर किसके हो जाएगा, वन बाई फोर, प्रोडक्ट है तो प्लस रहेगा, प्लस लिखो चाहे मत लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बराबर हो जाएगा one by five D D upon D T हो जाएगा, डी डी अपॉन डी टी हो जाएगा। सुनना जरा, ए गिव्स टू बी था तो rate of reaction minus D upon D T भी है, one by two into D B upon D T भी है, ध्यान से समझ लेना। अगर मोल एक से ज्यादा आ रहे हैं, एक नहीं आ रहा है, तो भाग करना पड़ेगा। दो था तो देखो वन बाई टू, अरे भाग करने मतलब वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। थ्री बी मतलब three into minus D B upon D T कर दिया, फोर सी मतलब one by four upon D C upon D T कर दिया, फाइव डी मतलब one by five into D D upon D T कर दिया। क्या मेरी बात समझ पा रहे हैं सभी लोग? समझ रहे हैं सारे लोग। तुमने कहा सर अब सवाल दे के देखो, टू एच आई एनसीईआरटी का सवाल है, H two plus I two, चलो लिखो रेट ऑफ रिएक्शन लिखो, रेट ऑफ रिएक्शन चाहे इंस्टेंटेनियस में लिखो चाहे एवरेज में लिखो। तुमने कहा सर एवरेज में लिखेंगे तो डेल्टा आएगा, इंस्टेंटेनियस में लिखेंगे तो डी आएगा, लिखेंगे दोनों सेम ही। हमने कहा ठीक है यार, ठीक है सर, एवरेज लिख दो और रेट ऑफ रिएक्शन इंस्टेंटेनियस लिख दो। पॉज करो, लिखो, देखो क्या सही होता है तुम्हारा, बिल्कुल सही होगा। One by two into minus minus delta H I upon delta T बराबर होगा, एक है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता, एक बटा एक, अरे एक से गुणा भाग करने में कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं सर, प्रोडक्ट है तो पॉजिटिव रहेगा, D H two upon D T, यहां भी हो जाएगा one by one into D I two upon D T. Negative sign किसके सामने लगाते हैं? रिएक्टेंट के, पॉजिटिव साइन प्रोडक्ट के, मोल है तो भाग करते हैं। वन बाई टू हो जाएगा minus D H I upon D T बराबर हो जाएगा one by one D, sorry इतना डी लिख दिया ना कि वो यहां पर डी आना चाहिए था, delta H I upon delta T delta I two upon delta T, ठीक है, D H two upon D T. अरे तुम समझ गए हो, मेरे को पता है, तुम्हारा सही था मेरा गलत है, तुम जीत गए बस। एक अपॉन एक, एक के कोई फर्क नहीं पड़ता सर, समझ में आ गया सर, अच्छी बात है, अच्छी बात है दोस्तों कि ये तुम लोगों को समझ में आ रहा है, थोड़ा थोड़ा आया समझ में? हाँ सर समझ में आ रहा है, आ रहा है। चलो ध्यान से समझना, जैसे मैं लिख दूं B R O three minus plus plus B R minus plus six H plus gives B R two plus H two, यहां पे लगा दिया मैंने, बैलेंस करने दो दोस्त, सिक्स एच प्लस है, जब थ्री एच टू हो जाएगा, ठीक है भैया, तो एक बी आर इधर है, थ्री बी आर टू, तीन एक्स, तीन दूनी छः, बी आर माइनस ओ, एक मिनट, जीरो से ये गया प्लस फाइव में है, ये माइनस वन में है, फाइव फाइव माइनस वन और गिव्स बी आर टू, ठीक है, three B R two five B R minus one.
Plus five minus one, एक यहाँ पाँच वहाँ, ठीक है। तो तीन एक छः तीन, ठीक है। बैलेंस है भैया, बैलेंस एनसीईआरटी का सवाल है, बैलेंस है। रेडॉक्स में अपन बैलेंस करना सिखाएँगे, तुम्हें बैलेंस नहीं करना, बैलेंस नहीं करना। मैं हूं ना, मैं हूं ना, अभी एम्स में आया सत्रह में दो हज़ार सवाल दिखाता हूं, बैलेंस नहीं करना, गिवन है, ठीक, गिवन है। रेट ऑफ रिएक्शन सर अगर इंस्टेंटेनियस में लिखना होगा तो क्या होगा? सभी के टर्म में लिखो। तुमने कहा सर ये रिएक्टेंट है, क्या हुआ? Minus D B R O three minus upon D T. अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सर इसका माइनस बाहर वाले माइनस से मिलकर प्लस हो जाएगा। अरे एक घंटा, ये माइनस चार्ज है उस पे उतनी के बराबर one by five minus D B R minus D T बराबर हो जाएगा one by six minus D H plus upon D T और बराबर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा one by three D B R two upon D T के, और ये बराबर हो जाएगा one by three D H two O upon D T के। अभी rate of appearance, rate of disappearance नहीं बताऊं, परेशान मत हो, ठीक है सर। तुमने कहा सर ये चीज समझ में आ रही है, अब हम कुछ भी लिख सकते हैं, सवाल करवाओ। <clears throat> तुमने कहा सर सवाल करवाओ, हम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है भैया। पहला सवाल बहुत ही जबरदस्त सवाल, क्या है सवाल जरा ध्यान से समझें भैया, समझें जरा सवाल क्या है, ध्यान से देखो बउआ, ध्यान से समझो। The rate of a reaction is expressed, ये बेटा माइनस है, ये माइनस है, ध्यान से देखना। तो ये ए और बी क्या होंगे? रिएक्टेंट होंगे, ठीक है सर। सी और डी पॉजिटिव हैं, सी और डी पॉजिटिव हैं, तो ये प्रोडक्ट होंगे। तुमने कहा सर ये चीज समझ में आ गया सर। अब ये वाला तो कट गया है, इन दोनों में चूज करना है। बेटा चार से भाग किया यानी कि चार रहा होगा, एक यहां तो कुछ नहीं किया मतलब एक रहा होगा। सी और डी में देखो, सी में दो से भाग किया है तो दो रहा होगा, डी में तीन से भाग किया तो तीन रहा होगा। This is reaction, this is reaction. क्या आपका भी मैच किया दोस्तों? क्या मेरी मेहनत, क्या मेरा आ, मेरा मेहनत नहीं, मेहनत तो आप कर रहे हो, क्या हम दोनों का मेहनत रंग ला रहा है? आंसर बता पा रहे हैं हम लोग?
अरे यार कचाइन मत किया करो यार, सुनो जरा, जिसको कुछ समझ में नहीं आ रहा मोटा मोटा समझो, इधर देखो, इधर आओ। Rate of reaction sir plus minus delta C upon delta T plus minus D C upon D T, ठीक है सर। निगेटिव के सामने माइनस का साइन लगाएँगे। लिखते समय सर जो मोल एक नहीं है जहाँ पे एक, एक या दो, मतलब एक के अलावा है, यूनिट के अलावा है, उससे हम भाग कर रहे हैं, उससे क्या कर रहे हैं, भाग कर रहे हैं। तुमने कहा ठीक है सर, अच्छी बात है सर, समझ में आ गया है, ठीक है। चलिए इसको शुरू करिए, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये मैंने बोला नहीं, रेट ऑफ डिसअपियरेंस नहीं बोला तो इसलिए आप मत लिखो। आओ करो बेटा, पॉज करो, पॉज कीजिए, ठीक है। N two plus three H two gives two N H three. तुमने कहा सर N2 और H2, rate लिखना है N2 और H2, N2 और H2 में निगेटिव का साइन लगेगा सर, NH3 में पॉजिटिव का साइन लगेगा, ये पक्की वाली बात, हमने कहा पक्की वाली बात। H2 में एक बटा तीन से मल्टीप्लाई होगा सर और NH3 में एक बटा टू से मल्टीप्लाई होगा, हमने कहा बहुत पक्की वाली बात। तुमने कहा सर मेरा मन है, हमने कहा क्या मन है, तुमने कहा सर मैं बिना लिखे सॉल्व कर सकता हूँ। N2 में देखो प्लस, N2 में देखो रेट लिखना है ना, रिलेशन थोड़ी बताना है, रेट लिखना है। तो ये सर कैंसिल हो गया और ये सर दो से गुणा किया कैंसिल हो गया। हमने कहा भैया लिख दो, ज्यादा तेज मत बनो, ठीक है, तेज बनोगे तकलीफ में आ जाओगे। हैं, तुमने कहा minus D N two by D T बराबर होगा one by three minus D H two by D T, इसे मैं minus one by three D H two by D T भी लिख सकता हूं, one by two T N H three divided by D T हो जाएगा। तुमने कहा सर ये वाला कहां दिखने को मिलना, हमने कहा देखो यहां minus minus one by three से भाग किया प्लस वन बाई टू, ये सही हो जाएगा। ये वाला गलत क्यों है, क्योंकि तीन से गुणा नहीं किया है, भाग नहीं किया, गुणा कर दिया, इसलिए गलत हो जाएगा। ये क्या है, यहाँ पे माइनस ही नहीं लगा इसलिए गलत हो गया, यहाँ पे माइनस ही नहीं लगा इसलिए गलत हो गया। तुमने कहा बेड़ो मजा आया, मेरा सही था, कितने लोगों का सही था बताओ। अरे भैया, अरे बाबू, किसका सही था भैया, अरे मेरा बच्चा बताओ भैया, बताओ भैया किसका सही था, मेरे भाई बताओ किसका सही था, नहीं सही था। चलो एक क्वेश्चन और करके दिखाओ जरा। तो चलो पॉज करो। कह रहा है कि which of the following does not express the rate of reaction. कौन रेट ऑफ रिएक्शन को एक्सप्रेस नहीं करता है? पॉज किया, हो गया। इधर देखो, रेट ऑफ रिएक्शन लिखूँगा बेटा तो one by two minus D A by D T लिखूँगा, ठीक है सर। या फिर बराबर हो सकता है minus D B by D T के, या फिर one by three D C by D T के, या फिर D D by D T के। तुमने कहा हाँ सर, इनमें से चार कोई हो सकता है। Minus D B by D T सही है। क्या which of the following does not express the reaction rate, ठीक है। Minus D B by D T सही है। Minus one by two, minus one by three D C by D T गलत है, D B by D T भी गलत है, minus one by two D C by D T भी गलत है। तो बेटा सही क्या है? बी है। तो लिखा which of the following does not को हटा के कर लो does express the reaction rate, ये मैंने लिख दिया। पहला गलत, तीसरा गलत, चौथा गलत, दूसरा सही है। अब देखो जैसा भी तुम्हें पूछे, सिंगल ऑप्शन होगा तो भी, मल्टीपल ऑप्शन होता तो वही डज not रहने देता। ये इंपॉर्टेंट था, ये आया, हाँ सर ये आ रहा है, मैच करवा लेंगे। <clears throat> ठीक है सर, ठीक है। अब बेटा ध्यान से समझो, जो रिएक्टेंट होता है ना उससे क्या बनता है? प्रोडक्ट बनता। क्या बनता है? प्रोडक्ट बनता। अगर किसी रिएक्शन में कंसंट्रेशन में चेंज आ रहा है तो रिएक्टेंट के भी तो डिसअपियर होने का रेट होगा कुछ, प्रोडक्ट के भी अपीयर होने का रेट होगा कुछ। यानी कि मेरे भाई, यानी कि मेरे भाई जो रिएक्टेंट होगा उसके लिए हम क्या यूज करेंगे? रेट ऑफ डिसअपियरेंस यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? रेट ऑफ डिसअपियरेंस यूज करेंगे, ठीक है। जो प्रोडक्ट होगा उसके लिए हम क्या यूज करेंगे? उसके लिए हम लोग यूज करेंगे रेट ऑफ अपीयरेंस यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? रेट ऑफ अपीयरेंस यूज करेंगे, ठीक है भैया। इसकी खास बात क्या है? आर ओ डी लिखूँगा मैं इसे शॉर्टकट में, क्या लिखूँगा? आर ओ डी लिखूँगा, आगे से ध्यान रखना। और रेट ऑफ अपीयरेंस को आर ओ ए लिखूँगा, रोया। आर ओ डी का मतलब होता है जैसे हम रेट निकालते थे वैसे ही क्या हो जाएगा, Minus delta R upon delta T. ठीक है भैया। आर ओ ए का मतलब क्या हो जाएगा? आर ओ ए का मतलब हो जाएगा minus plus delta P upon delta T. अच्छा, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन दे सकता है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजन दे सकता है। और एक इक्वेशन से समझाता हूं। <clears throat> जैसे मैंने लिखा two A gives three B, मैंने लिखा two A gives three B, आओ समझाते हैं। तो रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा वो होगा one by two minus D A by D T बराबर होगा one by three D B by D T के। ठीक है भैया, बेटा देख लेना कहीं कोई कैलकुलेशन होगी गलत होगी तो बता दीजिएगा। ठीक है भैया, एक बात आप नोट करके समझ लो कि रेट ऑफ रिएक्शन स्टोइकियोमेट्री पे डिपेंड करेगा, लेकिन रेट ऑफ डिसअपियरेंस और रेट ऑफ अपीयरेंस स्टोइकियोमेट्री पे डिपेंड नहीं करेगा। यानी कि अगर मैं तुमसे पूछूं रेट ऑफ डिसअपियरेंस, मैं तुमसे पूछूं रेट ऑफ डिसअपियरेंस, नमस्कार, ऑफ ए, ए के डिसअपियरेंस होने का जो रेट होगा वो minus D A by D T होगा। उसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि रिएक्शन में स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या है। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं, मैं थोड़ा सा बात कर रहा हूं, एक सेकंड, हाँ चलिए, अगर मैं बात करूं rate of appearance of, of B की, तो बेटा वो हो जाएगा plus dB by dt, यानी कि उसको कोई फर्क नहीं पड़ता रिएक्शन किस रेट से हो रही है। ए के डिसअपियर होने की रेट जो होगी वो सिर्फ और सिर्फ इतना होगी minus D A by D T, और जो बी होगा, बी के अपीयर होने की रेट होगी plus dB by dt. यानी कि तुमने ये चीज समझ लिया कि rate of reaction, rate of disappearance rate of appearance के बराबर हो सकती है कब, जब उनके स्टोइकियोमेट्रिक क्या हो, यूनिट हो। तुमने कहा सर समझ नहीं पाए, मोटा मोटा समझाओ। A plus B gives C plus D. अगर रेट ऑफ रिएक्शन लिखना है तो बेटा minus D A upon D T हो जाएगा, बराबर minus D B upon D T हो जाएगा, upon plus D C upon D T हो जाएगा, plus D D upon D T हो जाएगा।
बेटा अगर मैं इसकी बात करूं तो रेट ऑफ रिएक्शन जो है यहां पे वो rate of disappearance of A है, और यहां पे rate of disappearance of B है, और यहां पे rate of appearance of C है, और यहां पे rate of appearance of D है। ऐसे कैसे लिख दिया सर? जो रेट ऑफ डिसअपियरेंस होगा वो minus D A by D T होगा, यानी कि rate of reaction rate of disappearance of A के बराबर होगा। जो रेट है वो हमने सीख लिया था, minus D B by D T लिखा है, और वही rate of disappearance of B होगा, यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन भी इसके बराबर होगा। जो डीसी बाई डी टी है वो rate of appearance of C होगा, यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन भी इसके बराबर होगा और ये भी इसके बराबर होगा। तो सर दिक्कत क्या है? रेट ऑफ रिएक्शन बराबर है अपीयरेंस डिसअपियरेंस के? नहीं। अगर कभी भी ऐसा लिखा आएगा A A plus B B gives C C plus D D, ये वाली सी सी नहीं है, स्मॉल सी कैपिटल सी। तो बेटा रेट ऑफ रिएक्शन जो होगा वो one by A minus D A by D T हो जाएगा, one by B into minus D B by D T हो जाएगा, one by C into D C by D T हो जाएगा, one by D into D D by D T हो जाएगा। तुमने कहा ठीक है ये रेट जानते हैं अपन। Rate of appearance, rate of disappearance का मतलब सिर्फ क्या है, उसकी कंसंट्रेशन में कितना चेंज हो रहा है। अगर आप पर्टिकुलर पूछ रहे हो किसी रिएक्शन में कि रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में कितना चेंज हो रहा है, तो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन में कितना चेंज हो रहा है वो है रेट ऑफ डिसअपियरेंस। प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन में कितना चेंज हो रहा है वो है रेट ऑफ अपीयरेंस। यानी कि rate of reaction, rate of appearance, rate of disappearance बराबर तभी होंगे जब यूनिट होगा, नहीं तो बराबर नहीं होगा। देखना कैसे, यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन को मैं इसके भी टर्म में लिख सकता हूं, minus D A by D T क्या है, minus D A by D T क्या है, rate of disappearance of A. तुमने कहा ये अच्छी बात है sir, rate of disappearance of A बराबर हो जाएगा one by B into rate of disappearance of B हो जाएगा one by C rate of appearance of C बराबर हो जाएगा one upon D rate of appearance of D. <coughs> यानी कि आगे चल के हम सीधे सीधे ऐसे भी लिख सकते हैं कि rate of disappearance of A upon stoichiometric coefficient बराबर rate of <coughs> disappearance of B upon stoichiometric coefficient बराबर rate of appearance, rate of appearance of C upon C बराबर rate of appearance of D upon D.
तूने कहा अच्छा धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि कहना क्या चाह रहे हो, धीरे धीरे हम समझ रहे हैं। तो चलिए एक सवाल के माध्यम से समझाने की कोशिश करते हैं, फिर हम इसमें ढेर सारे सवाल करेंगे। मैंने लिखा A two A gives three B, ठीक है भैया। If rate of reaction, ऐसे लिख दूं मैं, rate of disappearance of A is four into ten to the power minus, मैं ऐसे लिख दूं, फोर को मैं ट्वेल्व कर दूं, twelve into ten to the power minus five M second inverse, then find rate of reaction and rate of appearance of B। ठीक है भैया, सुनना जरा, जो दिया है उसे देने दो, पहले आपको रेट ऑफ रिएक्शन का आपको रिलेशन लिखना पड़ेगा। बेटा ध्यान से समझे, rate of reaction, rate of disappearance कल वाले लेक्चर में मैं फिर से पढ़ाऊंगा, एकदम परेशान नहीं होंगे, जो भी दिक्कत होगी आप मुझे बताएंगे। ठीक है भैया, तो हो जाएगा one by two minus D A by D T बराबर one by three D B by D T. अब ध्यान से सुनना, गिवन क्या है, rate of disappearance of A होता है minus D A by D T, तो minus D A by D T की वैल्यू गिवन है twelve into ten to the power minus five, unit छोड़ दे रहा हूं। तो बेटा रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा, one by two into minus D A by D T की वैल्यू गिवन है one by two into ten to the minus five, यानी कि रेट ऑफ रिएक्शन क्या हो जाएगा six into ten to the power minus five. बिल्कुल सही बात है सर। अब मुझे निकालना है rate of appearance of B, और गिवन क्या है, दोनों गिवन है तो किसी को भी बराबर कर लो, तो मैं इन दोनों को बराबर कर ले रहा हूं। तो one by two minus D A by D T बराबर हो जाएगा one by three D B by D T. ये हमको निकालना है, ये हमको निकालना है क्योंकि यही तो rate of appearance of B है। तो बेटा one by two into minus D A by D T है बारह into ten to power minus five equal to one by three, और इसी को मैं बोल दे रहा हूं rate of appearance of B. इसको उड़ा दो बेटा तो सिक्स हो जाएगा, इधर जाके मल्टीप्लाई करेगा तो eighteen into ten to the power minus five बराबर हो जाएगा rate of appearance of B.
क्या इतनी बात समझ में आई आप सभी लोगों को? ठीक है सर, थोड़ी बहुत बात समझ में आ रही है। एक क्वेश्चन और करेंगे। क्वेश्चन कैसे करेंगे आप जरा ध्यान से समझें। <clears throat> क्वेश्चन है यहाँ पे, पहले आप पॉज कीजिए, सॉल्व कीजिए, मैं करता हूं फिर, ठीक है। कह रहा कि in the following reaction how is the rate of appearance of the underlined. बेटा अंडरलाइन नहीं किया तो मैं कर देता हूं, ये अंडरलाइंड है और ये अंडरलाइंड है, ठीक है। Product related to the rate of disappearance of the underlined, ठीक है भैया। तो यहां पे एक है तो एक बटा एक minus T B R O three minus upon D T, यह है rate of disappearance of B. बोलने का तरीका अलग है बस, बराबर one by three D B R two by D T. इसे बोलेंगे हम rate of appearance of B. कह रहा कि कैसे रिलेटेड है एक दूसरे से, तो जब तक आपको रेट ऑफ रिएक्शन का टर्म लिखना नहीं आएगा मेरे भाई, तब तक आपको यह बात समझ में नहीं आएगी। तो बेटा ये आप देख लो कहां से हो जाएगा वन बाई थ्री, तो हो जाएगा minus D B R O three upon one by three B R two upon D T, तो यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा। अभी जो मैंने क्वेश्चन करवाया है उसमें लिखा है कि पॉज कीजिए, आप कीजिए, फिर मैं सॉल्व करता हूं, ठीक है, कर लिया होगा। In the reaction A plus two B gives six C plus D, initial rate minus delta A upon delta T, T बराबर जीरो पे दे रखा two point six into ten power minus two. What will be the value of minus D B upon D T at T बराबर जी। परेशान बिल्कुल मत हो, जब तक आपको रेट ऑफ रिएक्शन का टर्म नहीं लिखना आएगा। One by one minus delta दे रखा तो delta A upon delta T बराबर one by two minus delta B upon delta T. बेटा minus delta A upon delta T की वैल्यू कितनी दे रखी है, two point six into ten to the power minus two बराबर one by two minus delta B upon delta T निकालना है, दो को इधर ले आओ तो two into two point six into ten to power minus two बराबर minus delta B upon delta T, ये हो जाएगा five point two into ten to the power minus two बराबर minus delta B upon delta T, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। इसमें बहुत सारे सवाल हैं लेकिन समय की थोड़ी सी बाधा है, इसलिए अब यहां पे हम लेक्चर को समाप्त करेंगे। बस आपको एक रिक्वेस्ट है, बहुत सारे सवाल हैं, आप देख लो, आपको लगेगा कि सर आपने करवाया नहीं, ये देखो सवाल ही सवाल है, थोड़ा समझाने में भावनाओं में आगे बढ़ गया। तो पहले आते ही मैं ये सारे सवाल करवाऊंगा, क्वेश्चन करवाऊंगा, पहले तो थ्योरी रिवाइज कराऊंगा फिर क्वेश्चन कराऊंगा, इसलिए आप परेशान बिल्कुल नहीं होंगे।
बस आप मोटा मोटा समझ लेना, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया है वो सिर्फ़ ऐसे ही बस भौकाल के लिए बताया, मोटा मोटा दो बार समझ लो। रिएक्टेंट के सामने निगेटिव, प्रोडक्ट सामने पॉजिटिव, एवरेज है तो डेल्टा, इंस्टेंटेनियस है तो स्मॉल डी, ठीक है ना। रेट ऑफ़ डिसअपियरेंस हम यूज़ करते हैं रिएक्टेंट के लिए, रेट ऑफ़ अपीयरेंस भाई जो खत्म हो रहा है डिसअपियर हो रहा, जो बन रहा वो अपीयर हो रहा है, तो रेट ऑफ़ डिसअपियरेंस रिएक्टेंट के लिए, रेट ऑफ़ अपीयरेंस प्रोडक्ट के लिए, ठीक है भाई। अगर आपको स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट दिया है तो रेट में भाग करना, लेकिन rate of appearance rate of disappearance में कोई भी भाग गुणा नहीं होगा, ठीक है ना। तो कल मैं rate of appearance rate of disappearance बहुत अच्छे से समझाऊँगा, इनमें रिलेशन भी समझाऊँगा, न्यूमेरिकल भी कराऊँगा। बस आज के लिए इतना ही, कल मुलाकात होगी नए टॉपिक के साथ, मतलब इसको रिवाइज करने के बाद नए टॉपिक के साथ, नए जोश के साथ। थैंक यू, शुक्रिया, नमस्कार।